Hello all of you, welcome to CA Foundation. आपके सीए फाउंडेशन में पहला पेपर जो रहता है that is principle and practice of accounting. ये सब्जेक्ट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सीए कोर्स में आपके हर लेवल पे ये अकाउंटिंग सब्जेक्ट होता है। Even after becoming chartered accountant, आपको सीए हुए बाद भी ये सब्जेक्ट ऐसा है जो रेगुलरली यूज करना होता है। तो पहले मैं अपने बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूँ और फिर हम लोग इस सब्जेक्ट के बारे में बात करना शुरू करेंगे। मैंने अपनी सीए की पढ़ाई शुरू किया, स्टार्टेड सीए कोर्स इन 2006। 2006 में ये सीए कोर्स के बारे में पढ़ना शुरू किया, मैंने अपनी पढ़ाई शुरू किया। इसके स्टडी में आपको पता होगा कि सीए इंटरमीडिएट के बाद आर्टिकलशिप शुरू होती है। जो सीए के अंडर में हमको ट्रेनिंग करना होता है, वो आर्टिकलशिप मैंने पुणे से की है। मेरी सीए की पढ़ाई भी सारी की सारी पुणे से, फिर वहाँ पे आर्टिकलशिप किया मैंने पुणे में और मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बना, बिकेम सीए इन 2011। मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट कब बना बेटा? 2011 में मैं सीए बना। फिर 2012 से स्टार्टेड टीचिंग इन 2012। 2012 से टीचिंग शुरू किया। पहले आप लोगों का सीपीटी कहा रहता होता था, सीए फाउंडेशन को सीपीटी के नाम से बुलाते थे, तो सीपीटी लेवल पे पढ़ाया, अब उसको सीए फाउंडेशन कहते हैं। ओके, सीए फाउंडेशन नाम से कहते हैं उसको। सीए इंटरमीडिएट लेवल पे पढ़ाता हूँ और कुछ बैच सीए फाइनल की भी लिए। अब सब्जेक्ट तो बहुत होते हैं, तो मुझे लगा हमेशा से शुरुआत से ही कोई भी एक, एक सब्जेक्ट में मुझे स्पेशलाइजेशन करना था और मैंने सोचा कि अकाउंट्स मेरा स्टूडेंट लाइफ में भी स्ट्रांग रहा था और मुझे लगा कि एक सब्जेक्ट में ही कंसंट्रेट करना है, फोकस करना है, उसी में स्पेशलाइजेशन लेना है। तो हमेशा मैंने अकाउंटिंग सब्जेक्ट ही पढ़ाया, फिर फाउंडेशन लेवल हो, इंटर लेवल हो या फिर फाइनल लेवल हो। और ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको हर लेवल पे ये अकाउंटिंग सब्जेक्ट होता है। तो मैंने अकाउंट सब्जेक्ट में ही फोकस किया। तो मुझे लगा ऐसा कि अकाउंटिंग सब्जेक्ट में सीए तो बन गया और जो सीए होते उनके स्पेशलाइजेशन अकाउंटिंग होता है। अकाउंटिंग सब्जेक्ट्स तो बहुत होते, लेकिन जो दूसरी अगर आप कोर्सेज सीएस में देखोगे तो वहाँ पे लॉ में बहुत ज़्यादा डीप में लॉ रहता है। उसी तरह चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स में अकाउंटिंग सब्जेक्ट बहुत डीप में होता है as compare to C S हम बोले तो वहाँ पे उतना उनको नहीं होता अकाउंटिंग सब्जेक्ट, उनका लॉ बहुत डीप में होता है। तो मुझे सीए तो बन गया था, वहाँ पे अकाउंट सारा पढ़ा रखा, पढ़ रखा था, सीए बना तो अकाउंट बहुत अच्छे से आता था। लेकिन मुझे लगा कि जब एक ही सब्जेक्ट मुझे पढ़ाना है, इसी पे कॉन्सेंट्रेट करना है, तो कहा करते थे, वो अभी बहुत टेक्निकल चीज़ है, आपको बहुत वक्त है चीज़ पे आने, बाद में हम बात करेंगे। एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड करके होता है चीज़, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बहुत डिफिकल्ट है, बहुत डिफिकल्ट है, सब कहते थे। मैंने भी पढ़ा था सीए फाइनल में। फिर मुझे लगा कि नहीं यार, कुछ और मुझे सीए कोर्स के अलावा भी कुछ और करना है, अकाउंटिंग सब्जेक्ट में ही करना है सिर्फ। क्यों? क्योंकि मैं अकाउंटिंग सब्जेक्ट ही पढ़ाता हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना उसी में और कुछ चीज़ हम करें। तो एक आईएफआरएस नाम की चीज़ होती है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड, बहुत ज़्यादा टेक्निकल होता है, जो इंटरनेशनल लेवल पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं। उसको मैंने, इसकी एग्ज़ाम होती है बहुत famous, diploma in IFRS. IFRS means international financial reporting standard from ACCA, जो एक यूके का इंस्टीट्यूट है। ये एग्जामिनेशन मैंने क्रैक किया, डिप्लोमा इन आईएफआरएस। ओके, फिर ये भी अकाउंटिंग से रिलेटेड है, बहुत टेक्निकल होता है। उसके बाद एक और अकाउंटिंग से रिलेटेड कंसेप्ट है, इंड एएस कहते हैं उसे, उसकी एग्जामिनेशन, सर्टिफिकेशन एग्जामिनेशन कंडक्ट करती है आईसीएआई। सो इंड एएस की एग्जामिनेशन कंडक्ट करती है, what is ICAI? Institute of Chartered Accountants of India examination. Okay, ये कौन कंडक्ट करता है? आईसीएआई। फिर इसे भी किया और ये भी फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करा, आईएफआरएस भी फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर किया। ओके, उसके बाद, उसके बाद मैं कहना भूल गया पहले, एक बीकॉम भी साथ में किया, बैचलर इन कॉमर्स। ओके, तो बस ज़्यादा नहीं, क्या क्या चीज़ हुई है। पहला CA, diploma in IFRS, Ind AS और फिर इसके बाद बीकॉम। ओके, बहुत रिग्रेट होता है मुझे, मेरे सीए फाइनल के एग्जाम से, एग्जामिनेशन से क्लैश हुई थी एलएलबी की एग्जामिनेशन, तो एलएलबी फाइनल तक आ गया था लेकिन एग्ज़ाम नहीं दे पाया, तो उस वक्त आस, आप आस पास हुआ था एग्जामिनेशन, तो इसके बाद इतना बिजी हुआ दिया नहीं, लेकिन आज भी सोचता हूँ कि एलएलबी का फाइनल ईयर दे के ख़त्म कर दे। एनीवेज, ये मेरा एजुकेशन रहा बेटा। अब रही बात कि आ, मैं आता हूँ टीचिंग पे, जैसे मैंने आपको कहा कि टीचिंग मैंने 2012 से शुरू किया, लेकिन सेंट्रल इंडिया में पढ़ाने के अलावा, नागपुर में पढ़ाने के अलावा बहुत सी जगह पढ़ाया, specially in south, in Kerala. Kerala में कोची में पढ़ाया, face to face classes, Calicut में पढ़ाया, त्रिशूर, कन्नूर, बहुत सी जगह दूसरी जगह भी वहाँ पे पढ़ाया हूँ। सो ये टीचिंग एक्सपीरियंस है, एक्सपर्टाइज सिर्फ अकाउंटिंग सब्जेक्ट में ही करना था।
तो अकाउंटिंग सब्जेक्ट में ही कॉन्सेंट्रेट किया, इसीलिए उससे रिलेटेड कोर्सेज और इंटरनेशनल कोर्स और फिर नेशनल कोर्स और कुछ भी अलावा उसके करते रहा। अब ये सब्जेक्ट जो आपका principle and practice of accounting है, अपने आप में इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, ये तो मैंने मेरे बारे में आपको बता दिया जो बताना था। अब principle and practice of accounting अपने आप में जो अकाउंटिंग सब्जेक्ट है, मैं इसको शॉर्ट में अकाउंटिंग सब्जेक्ट ही कहूँगा। अकाउंटिंग सब्जेक्ट जो है अपने आप में इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है, इस चीज़ को हम समझते बेटा। और मैं सजेस्ट करूँगा, अभी तो ठीक है, मैं आपको जब आगे कहूँगा कि लिखना रहेगा तो मैं बहुत सी चीज़ें होती है कि आपके notes में तो सारी चीज़ें मेंशन है, लेकिन मैं बहुत सी चीज़ें बनाता हूँ, लिखता हूँ। तो जैसे हम चैप्टर शुरू करेंगे तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपने भी उस चीज़ को प्रॉपर लिखते जाना। जब मैं लिखता हूँ मैं आपको कह दूंगा, don't worry. अभी सिर्फ आप मेरी बातों को सुनिए अच्छे से बेटा, ओके। अब सबसे पहले आपका सीए फाउंडेशन होता है। आपने सीए कोर्स अब शुरू करने जा रहे हैं। सबसे पहले आपका होता है सीए फाउंडेशन। सीए फाउंडेशन में आपका paper number one, that is principle, principles and practice of accounting, ये सब्जेक्ट का आपका नाम है जो कि पहला पेपर है आपका। ये आप पढ़ रहे हो बेटा सीए फाउंडेशन लेवल पे। कहाँ पे आप ये देखेंगे, सीए फाउंडेशन लेवल पे। अब ये पेपर ऐसा है अकाउंटिंग कि आपका साथ नहीं छोड़ने वाला, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। कैसे साथ नहीं छोड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। अब इसके बाद आप जाएंगे बेटा सीए इंटर लेवल पे। सीए फाउंडेशन आप ये आपकी बिल्डिंग है, ठीक है, ये बिल्डिंग है। आप गए सीए फाउंडेशन लेवल के बाद आपने पास कर लिए फर्स्ट अटेम्प्ट में, फिर आप आए सीए इंटरमीडिएट लेवल पे। सीए इंटरमीडिएट आप इसको ऐसा मानिए जैसे कि बिल्डिंग बन रही है बेटा। सीए इंटरमीडिएट लेवल पे अकाउंट्स पेपर एक बार नहीं है आपका, दो दो बार है। अभी इंटर लेवल पे आप देखेंगे दो ग्रुप होते हैं, ग्रुप वन ग्रुप टू, तो दो बार अकाउंटिंग पेपर, अलग अलग चैप्टर्स रहेंगे ऑब्वियसली। तो मतलब यहाँ पे जो हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, तो यहाँ पे आपका ये हंड्रेड मार्क्स का है, तो यहाँ पे इंटर पे टू हंड्रेड मार्क्स का हो जाएगा ही, क्योंकि आपके कितने पेपर रहेंगे वहां पे, दो अकाउंटिंग पेपर है, हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के कितने पेपर है, दो अकाउंटिंग है। ओके, दिख रहा है वो, ओके यस। तो यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का एक बार, फिर दूसरे पर और एक बार होगा, तो आपका दो बार हो गया, दो बार आपका अकाउंटिंग सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे टू हंड्रेड मार्क्स का हो गया। वहाँ पे पेपर नंबर वन है, पहला पेपर है, उसमें वहाँ पे अकाउंटिंग नाम से कहलाता है, और आपका एक पेपर नंबर फिफ्थ रहेगा वहाँ पे जो है, टोटल आठ पेपर होते हैं आपका, सॉरी पेपर नंबर जो फिफ्थ है बेटा, वो वहाँ पे एडवांस अकाउंटिंग के नाम से कहलाता है। तो आप इसका इंपॉर्टेंस समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, कोई इंटर हमको पढ़ना नहीं है अभी, लेकिन जो पेपर यहाँ पे सौ मार्क का है अकाउंटिंग, इंटर लेवल पे भी आपको पढ़ना है। अब आप मेरे को बताइए कि जो सब्जेक्ट आपने यहाँ पे पढ़े हो वही आपको ऑब्वियसली उसका एडवांस वर्जन हमको आगे चल के पढ़ना है। आप मानिए ये बिल्डिंग है बेटा, ये बिल्डिंग में आपका फाउंडेशन लेवल है, पहला फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर बोलना चाहिए। अगर आपकी बिल्डिंग का ग्राउंड फ्लोर जो CA Foundation है वो अगर वीक रहा तो ऊपर की बिल्डिंग, ऊपर के फ्लोर स्ट्रांग अच्छे बनेंगे क्या? नहीं बनेंगे। तो आपको इसका इंपॉर्टेंस समझना चाहिए, जो फाउंडेशन लेवल पे आपको अकाउंटिंग सब्जेक्ट है उसी का एडवांस वर्जन आगे पढ़ना है। बिल्डिंग का फाउंडेशन ही अगर वीक रहा, बिल्डिंग का फाउंडेशन ही अगर ये वीक रहा तो बिल्डिंग ज़्यादा ऊपर जाने वाली नहीं। आप समझ रहे मैं क्या कह रहा हूँ? तो आपको फाउंडेशन लेवल पे ही अपना अकाउंटिंग बहुत स्ट्रांग करना है। अगर आपने यहाँ पे स्ट्रांग कर लिए तो ऊपर के ऊपर जब आप इंटर लेवल पे हम पढ़ेंगे और फिर फाइनल लेवल पे पढ़ोगे तो दिक्कत नहीं जाएँगी। ओके, अब आपने देखी कि इंटर लेवल पे भी वो हमारा साथ नहीं छोड़ रहा है, इंटर लेवल पे भी वो हमारा साथ नहीं छोड़ रहा है, तो वहाँ पर भी हमको अकाउंटिंग पढ़ना रहेगा। अब उसके बाद होता है बेटा, आपने इंटर लेवल पास की, उसके बाद होता है आप उसको आर्टिकलशिप में जाते हो। आर्टिकलशिप मतलब क्या होता है कि आपको कोई सीए के अंडर में ट्रेनिंग करना पड़ता है, अराउंड थ्री इयर्स की रहती है। तो आप आर्टिकलशिप में जाएँगे तो आप खुद इमेजिन करिए बेटा, आर्टिकलशिप में होता क्या है, जो सीए काम करते वो उनके अंडर में हम काम करते तो वो आपसे काम कराते, आपको समझाते ऐसे ऐसे करना और आपको करने के लिए कहते बेटा। तो यहाँ पर जब आप आर्टिकलशिप करोगे बेटा तो आर्टिकलशिप में आपको बहुत जगह आपके सीए, आपके जो भी सर रहेंगे उनके बहुत से क्लाइंट्स होते हैं और वो क्लाइंट्स अलग-अलग होते हैं। कोई हो सकता है कि उनका क्लाइंट है बैंक, ठीक है, बैंक का काम ऑडिट करते हो तो बैंक ऑडिट में आपको भेजेंगे, एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको। कोई कंपनी होंगी तो कंपनी की ऑडिट करने भेजते हैं, ऑडिट मतलब उसकी चेकिंग करते हो, सीए को अथॉरिटी रहती है, तो कंपनी की ऑडिट करने आपको भेजेंगे, जाओ ये काम करो, फिर आपके सर आपसे चेक करेंगे। एग्जाम्पल बैंक के ऑडिट करते सीए तो वो आपसे पूछेंगे। और अकाउंटिंग का भी काम कभी कुछ आता है तो वो अकाउंटिंग भी यहाँ पे कहते हैं कि चलो ये करो, उसके बाद ये चेक करो अकाउंटिंग है क्या, और अलग-अलग तरह के बहुत से ऑडिट होते हैं। और अकाउंटिंग इन शॉर्ट ऑडिट मतलब चेक करने बोलते हैं, जब आएगा जब भी तो चेक करोगे। अब आप सोचो अगर आपने फाउंडेशन लेवल पे और इंटर लेवल पे पढ़ाई अकाउंटिंग आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट नहीं है, अगर आपने कैसे तैसे फेल हो के फिर दिए, फेल हुए फिर दिए, फिर पास हो गए धक्के खा खा के सपोज, और स्ट्रॉन्ग नहीं, कैसे तैसे आपने मैनेज किया उसको बेटा, तो आर्टिकलशिप में जाओगे तो आपको लगता है कि आप बहुत अच्छा काम कर पाओगे जब प्रैक्टिकल काम करना है, नहीं कर पाओगे क्योंकि वो सब्जेक्ट आपका वीक है, उस पर कमांड नहीं, और ये ऐसा सब्जेक्ट है जो डेली यूज होता है। तो आर्टिकलशिप में भी आपको इसका बहुत यूज करना है। और फिर आपका सबसे आखिरी में यहाँ पे आता है सीए फाइनल। तो फिर आपका जो सीए फाइनल होता है वहां पर भी ये अकाउंटिंग सब्जेक्ट है, सीए फाइनल में अकाउंटिंग सब्जेक्ट है, और वहां पे ये पेपर नंबर वन है जो कि एफआर के नाम से बुलाते हैं। एफआर मतलब फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के नाम से इसको वहां पे बुलाते हैं एफआर। तो अब ये अकाउंटिंग सब्जेक्ट वहां पे आपका भी साथ नहीं छोड़ने वाला, ये कहता है नहीं नहीं नहीं, हमको साथ में ही रहना है। कैसे रहना है बेटा? साथ में ही रहना है। ओके, सो ये, ये फाइनल में भी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। अब आप मेरे को बताओ, ये हमारी बिल्डिंग है, बिल्डिंग का ये फाउंडेशन, अगर ये एरिया वीक रहा तो ये बिल्डिंग ज़्यादा ऊपर नहीं जाएंगी। और फाइनली सीए आप फाइनल एग्जामिनेशन पास करके आप यहाँ पे कहलाओगे चार्टेड अकाउंटेंट। आपके नाम के सामने क्या लग जाएगा? सीए। तो आपको इतनी मेहनत करना है, तो मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये सब्जेक्ट हर स्टेज पे, और सीए बने बाद भी फिर आप जॉब करो, प्रैक्टिस करो, ये सब्जेक्ट आपका साथ छोड़ने वाला नहीं है। आपको वहाँ पे भी इसका यूज होता ही रहता है, बहुत होता है। तो आपको हमेशा इसको, तो इसका मतलब हमें अपना फाउंडेशन बड़ा स्ट्रांग रखना है। ग्राउंड लेवल बिल्डिंग का हमारा जो ग्राउंड फ्लोर बना है, जो बेस बना रहे हैं अपन स्ट्रक्चर बेस जो है ग्राउंड, वो बहुत ही अच्छा होना है। ओके, अब उसके बाद हमारी बिल्डिंग ऑटोमेटिकली बहुत स्ट्रांग हो जाएंगी। अगर आपने यहाँ पे अच्छे से पढ़े, मैं बार बार इसलिए इस पे एम्फेसिस कर रहा हूँ कि inter level, believe me, accounting subject के बारे में बात करो, इंटर लेवल पे अकाउंटिंग बहुत ईजी रहेंगी अगर आपने इसको यहाँ पे अच्छे से स्ट्रांग कर लिए। अब मैं अभी सिर्फ फाउंडेशन लेवल की बात करता हूँ यहाँ पे कि यहाँ पे सब्जेक्ट हंड्रेड मार्क्स का है, वैसे दूसरे लेवल पे भी हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का ही होता है। हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर है हमारा, और ये सब्जेक्टिव है, मतलब ऐसा नहीं आपको प्रॉपर लिखना है बेटा, प्रॉपर हमको सारे लिखने। मेनली जो होता है बेटा, मेनली है इसमें प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सॉल्व करना होता है। ओके, जो क्वेश्चंस रहते प्रैक्टिकल न्यूमेरिक रहते वो हमको सॉल्व करना होता है। मगर एग्जामिनेशन में डिस्कशन तो हमको बहुत करना है, कंसेप्ट के बारे में तो बहुत बात करना है, मगर कभी-कभी होता है कि विथ वेरी फ्यू, बहुत कम थ्योरी क्वेश्चन बेटा एग्जामिनेशन में आ जाते हैं। कभी चार मार्क का, आठ मार्क का, बहुत कम थ्योरी क्वेश्चन आता है, लेकिन वो नाइन्टी परसेंट हमारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही रहते हैं। तो सब्जेक्ट न्यूमेरिक आप कैलकुलेटर यूज कर सकते हैं बेटा यहाँ पे, और इसी, और with very few, uh, theory questions वहाँ पे हम लोगों को आ सकते, पाँच दस मार्क का, उससे ज़्यादा वेटेज नहीं रहता है। ओके, तो ये सब्जेक्ट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसको आपको समझना है क्योंकि आगे के लेवल पे भी इसका यूज होने वाला है।
अब सिलेबस की हम अगर बात करें बेटा, तो आपके सिलेबस में टोटल इसमें 15 चैप्टर बोलते हैं, कोई 16, आई मीन कोई एक चैप्टर को, जैसे चैप्टर नंबर 2 अगर मैं आपसे कहूँ तो journal, ledger, trial balance, cash book, subsidiary book, कोई इसको अलग-अलग चैप्टर मान लेते हैं, एक ही चैप्टर के जो पार्ट है हम एक ही चैप्टर में कंसीडर करते हैं उसको। ओके, तो आप लोगों के मैंने जो आप, मैं जो आपको notes दूंगा बेटा, उसमें टोटल आपको 16 चैप्टर रहेंगे, एक से लेके कितने रहेंगे, 16 चैप्टर तक रहेगा। 16 चैप्टर जो accounting standards and Indian accounting standard, वो पहले चैप्टर में थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क में कंसीडर करती है इंस्टीट्यूट, लेकिन वो बहुत टेक्निकल है, उसको मैं आखिरी में कवर करता हूँ और बहुत छोटा सा आपको कोई इंट्रोडक्शन है बस फाउंडेशन लेवल पे। तो हमारे टोटल 16 चैप्टर हमको पढ़ना है, बहुत ही लेंदी सिलेबस है, बहुत सारी चीज़ें पढ़ना रहता है और इन चैप्टर्स को हम जब पढ़ेंगे बड़े ही ध्यान से कंसेप्ट पे फोकस करके हम लोग पढ़ेंगे और फिर हम लोग बेटा प्रॉब्लम्स पे हर चैप्टर पे आया करेंगे। इन चैप्टर्स में मैं आपसे कहूँ पहली चीज़ कि शुरुआत के जो दो चैप्टर है, ये जो दो चैप्टर है ना, ये शुरुआत के दो चैप्टर इंपॉर्टेंट है। और जो इसमें जो पहला चैप्टर है वो पूरा थ्योरी बेस है, मतलब उसमें कोई भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है, थोड़ा बहुत एक हाथ दो सिंपल सा कुछ आ गया, लेकिन मेनली वो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन, उसका नाम है accounting theoretical framework, theory based question, आपके पास notes भी उसके बेटा। तो पहला चैप्टर थ्योरी है, दूसरा चैप्टर जो अकाउंटिंग पे है, फिर सारे इसमें क्वेश्चंस आते जाएंगे। सेकेंड अकाउंटिंग प्रोसेस, जिसमें एक journal, ledger, trial balance, cash book और सब्सिडरी बुक करके कोई चीज़ होती है, बात करेंगे वहाँ पर, उसमें बहुत से क्वेश्चंस भी हमको करना रहेगा। अब अगर हम यहाँ पर देखें बेटा, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर शुरू करूंगा चैप्टर नंबर 2 से, उसको भी आने को एक दो दिन समय लगेगा क्योंकि बैकग्राउंड के बारे में ही बहुत हमको बात करना होता है। तो चैप्टर नंबर 2 से शुरू करेंगे सर, चैप्टर नंबर 1 से क्यों नहीं? क्योंकि पूरा थ्योरेटिकल फ्रेम, ऐसा नहीं कि चैप्टर नंबर 1 करेंगे नहीं, चैप्टर नंबर हम 1 करेंगे, लेकिन इम्प्लीकेशन जो होता है वो आप चैप्टर नंबर 2 से देखोगे। तो मैं चैप्टर नंबर 2 से शुरू करूंगा कंसेप्ट के बारे में बात कर, और उसको प्रैक्टिकल को फिर थ्योरेटिकल से मैं कनेक्ट करते जाऊंगा। You don't have to worry. और उसके बाद कुछ चैप्टर जब हो जाएंगे, मेरे को लगेगा नहीं आपको इम्प्लीकेशन आने लग गया उस चीज़ का, तो फिर उसके बाद मैं चैप्टर नंबर 1 कवर करूंगा। It means हम चैप्टर नंबर 1 करेंगे ज़रूर, लेकिन पहले कुछ चैप्टर दूसरे सेकंड चैप्टर नंबर 2 से शुरू करेंगे, कुछ चैप्टर हो जाएंगे जब मुझे लगेगा नहीं अब आपको उसका इम्प्लीकेशन आ गया अच्छे से, और फिर उसकी थ्योरी में चैप्टर नंबर 1 पे फिर हम मैं उसको उससे कनेक्ट करके आपको चैप्टर नंबर 1 भी हम लोग क्लास में कवर करेंगे। सो, हम लोग चैप्टर नंबर 2 से शुरू करेंगे, लेकिन 2 भी शुरू करने के पहले मेरे को आपको बैकग्राउंड बताना पड़ेगा, उसी में हमको एक दो सेशन आराम से लग जाएंगे। उसके बाद फिर हम इस सब्जेक्ट पे सिलेबस पे हमारे यहाँ पर आते जाएंगे। ओके, और मैं पहले ही कह दूं चैप्टर नंबर 2 अपने आप में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस रखता है। क्यों? क्योंकि चैप्टर नंबर 2 है उसमें आप बेसिक अकाउंटिंग को लिखते कैसे वो सीखने वाले हो, एकदम इनिशियल स्टेज में। अब आप लिखते कैसे हो तो वो अगर आप स्ट्रांग रखोगे फिर तो आगे के चैप्टर आपको आसान जाएंगे, ठीक है। और फिर हम इसीलिए आपका चैप्टर नंबर टू बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, और फिर उसको आप जो आप चैप्टर नंबर टू यूज करोगे उसी का यूज जो सीखोगे उसी का यूज आगे के चैप्टर नंबर थ्री फोर फाइव से हर चैप्टर में होते जाएगा। बेसिक आप चैप्टर नंबर सेकंड पे सीखने वाले हो, उसी को फिर आप आगे कैसे यूज करना अलग अलग जगह वो हम करते जाएंगे आगे के चैप्टर्स में। तो हम जो अभी सेशन शुरुआत के पंद्रह बीस सेशन लूंगा मैं, है ना, दस से पंद्रह बीस सेशन तो आराम से मेरे को लगने वाले उस पर, लेकिन वो सबसे इंपॉर्टेंट है चैप्टर नंबर टू, सबसे मतलब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। उसी पे आगे आपके अगले जो चैप्टर्स रहेंगे उसी पे डिपेंड है। अगर सेकंड चैप्टर स्ट्रांग तो आगे के चैप्टर्स आपके अकाउंटिंग प्रोसेस चैप्टर अगर स्ट्रांग है तो बाकी चैप्टर्स भी सारे स्ट्रांग रहेंगे, अगर वो वीक है तो आगे बाकी चैप्टर्स में दिक्कत जाएंगी। तो बहुत ऐसा होने नहीं दूंगा मैं, एक एक चीज़ आपको बताऊँ। अब कुछ बच्चे, मैं अभी कह देता हूँ ये बात, कुछ बच्चे कहते कि सर हम कॉमर्स बैकग्राउंड के और कुछ कहते साइंस से, इलेवन ट्वेल्थ कोई साइंस कर रहे थे, कुछ कॉमर्स कर रहे थे। मैं पहले साइंस वालों से कहता हूँ, साइंस वाले ना बहुत घबराते हैं। किस सब्जेक्ट से घबराते? अकाउंटिंग सब्जेक्ट से। सर नया सब्जेक्ट है, हमने इलेवन ट्वेल्थ में कभी पढ़े पढ़े नहीं हमने, हमारे लिए एकदम न्यू है। कॉमर्स वाले अकाउंटिंग इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ के आते हैं तो उनको इसके बारे में थोड़ा बहुत पता रहता है। लेकिन साइंस वाले मैं आपसे कह रहा हूँ बच्चों, आपको घबराना बिल्कुल बिल्कुल नहीं, ज़रा सा भी नहीं घबराना है, थोड़ा सा भी नहीं घबराना है आपको। आपको मैं एकदम एकदम बेसिक होता है ना, अभी आप देखोगे थोड़ी देर में शुरू करूँगा, एकदम बेसिक जो इनिशियल स्टेज होती है ना, मैं वहां से शुरू करूंगा। You don't have to worry बिल्कुल। जो और जो कॉमर्स वाले रहते, आप बिल्कुल भी ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं जाए कि नहीं सर ये जो जर्नल लेजर तो क्या है, trial balance, cash book, subsidiary book हमने पढ़े इलेवन ट्वेल्व में। अभी जब आप पढ़ोगे ना, जब मैं पढ़ाऊंगा, फिर आप अपने आप को खुद ने पूछना, जब डीप में लेके जाऊंगा कितना आता था आपको। तो मैं आपको ऐसे डांट नहीं रहा, डीमोटिवेट नहीं कर रहा, बस मैं कह रहा हूँ ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं जाना। तो आप भी ऐसा मानना है कि अपन पहली बार पढ़ रहे और जो तरीका बताऊंगा उस तरीके से पढ़ना है, कंसेप्ट वाइज हम बात करते जाएंगे, वही एक प्रोफेशनल कोर्स में काम आता है, ठीक है। हम दूसरे जो भी, अगर मैंने भी ग्रेजुएशन किया हूँ तो ग्रेजुएशन में क्या होता है, पिछले चार पांच पेपर कर लो, उसी टाइप के क्वेश्चन आते तो काम हो जाता है हमारा। कंसेप्ट वहाँ पे नहीं भी रहा तो पास कर जाते हो, इलेवन ट्वेल्थ में भी कर जाते हो आप लोग। यहाँ पे ऐसा नहीं होता, प्रोफेशनल कोर्स है, बहुत ज़्यादा कंसेप्ट पे फोकस देना होता है जब भी आप एडवांस लेवल पे आगे जाते जाते हैं, ओके। तो साइंस वाले बच्चों बिल्कुल भी मत घबराना, आप सोचना ही नहीं कि अरे एकदम आप बेफिक्र रहो, अब आपको पास कराना मेरी जिम्मेदारी है, तो बस आपको मैं जो इंस्ट्रक्शन दूंगा उसको प्रॉपर फॉलो करना है, okay, you don't have to worry, okay. उसके बाद सिक्सटीन चैप्टर है टोटल आपके, आपको notes आप डाउनलोड कर सकते, तो वहाँ पे उसको डाउनलोड करना, फिर एक एक करके उसका प्रिंट आउट लेना और फिर आप शुरू करते जाइए, ओके। अब मैंने रोड मैप एक प्रोमो वीडियो पहले जो आया था इंट्रोडक्शन वीडियो, उसमें मैंने कहा भी था, लेकिन मैं थोड़ा सा फर्स्ट सेशन है हमारा रेगुलर क्लास का ही, तो इसमें मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि टोटल हम लोग को अराउंड फोर मंथ्स लगने वाले। तो हमारे 1.5 आवर्स मतलब डेढ़ घंटा हम कहते डेली, हाँ वन एंड हाफ आवर मैं डेली वन एंड हाफ आवर आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। अब डेढ़ घंटा रोज पढ़ा रहा हूँ, इसका मतलब डेली, ये डेली, ओके। इसका मतलब मैं मंथ में 25 डेज ही लेता हूँ, संडे को कंसिडर नहीं करते, उसको ऑफ रखते, तो around on an average 25 days अपने पास हर महीने है बेटा, पर मंथ, ठीक है। चार महीने तक हमको पढ़ना है, तो आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 150 आवर्स हो जाते, ठीक है। कितना होता है 150 आवर्स। तो क्या ये चार महीने में हम लोग पढ़ेंगे, तो ये चार महीने या अपन ये स्टेज पे अभी स्टार्टिंग पॉइंट अपना ये है बेटा, तो चार महीने में अपने को कवर करना रहेगा। और पहले पहले मंथ में 25% खत्म होगा, फिर 25 तो फिर 50% टोटल होगा, फिर 75% पे पहुंचेंगे, फिर 100% हमारा फोर मंथ में अराउंड ये सिलेबस खत्म हो जाएगा। और थ्योरी सब्जेक्ट जो रहते हैं उसको आ, उतना वक्त नहीं लगता, हो सकता है वो तीन महीने में ही खत्म हो जाए, तो फिर फोर्थ मंथ में उनका भी जो स्लॉट रहता है वो मैं लेके ज़्यादा पढ़ा के आराम से मैं चार महीने में कवर कर लेंगे, ओके। अब नंबर ऑफ चैप्टर्स मैंने अभी कहा टोटल हमको सिक्सटीन चैप्टर्स है। बड़ा इंपॉर्टेंट होता है बेटा, डेली क्या होगा आफ्टर क्लास और at the end of the class मैं आपको ना क्या देने वाला हूँ, प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दूंगा। उसे आप notes में देखोगे प्रैक्टिकल क्वेश्चन चैप्टर नंबर टू से शुरू हो रहे, उसको प्रैक्टिस ड्रिल के नाम से कहते हैं। आपके पास notes होंगे, ठीक है। आप प्रैक्टिस ड्रिल उसमें स्क्रॉल करते आप देखोगे थोड़ा सा नीचे तो वहाँ पे प्रैक्टिस ड्रिल करके वहाँ पे रहता है। तो डेली जब मैं पढ़ाता हूँ तो आपको अभी आगे इस बात करूँगा, उसको होमवर्क भी देता हूँ कि क्वेश्चन आपको करना है, क्वेश्चन करना है आपको, तो घर पे प्रैक्टिस भी करना है, तो उसमें आपका रिविजन भी होते जाता है, ओके। तो प्रैक्टिस ड्रिल आपको ना इसमें आपका रिविजन भी होते जाएगा बेटा, और जैसे चैप्टर खत्म होता है मैं आपसे टेस्ट पेपर भी शेयर करा करूँगा, टेस्ट पेपर भी मैं आपसे शेयर कर, तो आप रेगुलर बैच भी हो रही है, रिवीजन भी होते जा रहा है साथ में, और टेस्ट भी होते जा रहा है बेटा। और जब ये सिलेबस खत्म होता है, जनरली एग्जामिनेशन के कुछ वक्त पहले एक मैराथन कंडक्ट करते हैं। व्हाट इज मैराथन? कि 12 घंटे 15 घंटे कंटिन्यूस पढ़ाता था मैं अपने स्टूडियो में, मेरे प्रोफेशनल स्टूडियो के ऑफिस में, मैं अपने स्टूडियो में बैठ के 12 घंटे 15 घंटे में आपके लिए लाइव आके पढ़ाऊंगा, और वो आपको साथ में मेरे रिवीजन का, दैट इज मैराथन, तो एग्जाम के पहले करते, ओके। तो हमारी रेगुलर बैच भी हो रही है, रिवीजन भी हो रहा है और मैराथन भी हो रहा है। अब मैंने आपसे पहले भी कहा कि मटेरियल जो रहता है वो किस तरीके का रहेगा, हम शॉर्ट में उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं बेटा, ओके।
ये आपके एक notes का स्क्रीनशॉट लिया हुआ है, ठीक है, कोई चैप्टर का स्क्रीनशॉट है, ओके। अब आपकी सबसे इंपॉर्टेंट मैंने कहा कि कंसेप्ट पे हमेशा आपका फोकस रहना चाहिए, कंसेप्ट पे हमेशा हमारा फोकस रहेगा। तो आप notes में ऑब्जर्व करोगे कि आपको जो थ्योरी पोर्शन जो है वहाँ पे वह डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है। उसको मैं एक्सप्लेन भी बहुत ज़्यादा करूँगा क्योंकि उस पर हमारा बड़ा फोकस रहना चाहिए, फिर प्रॉब्लम खुद ब खुद हो जाते हैं। कंसेप्ट समझना सबसे इंपॉर्टेंट है। प्रॉब्लम पे हम जनरली हमारा ये परसेप्शन रहता है अकाउंटिंग एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, उसमें प्रॉब्लम्स बहुत करना है, बिल्कुल करना है, हम प्रैक्टिस करेंगे भी। अभी देखो तो मैं आपको कितना होमवर्क देता हूँ, कितने क्वेश्चंस क्लास में करता हूँ, आप देखोगे आगे, बिल्कुल करेंगे, लेकिन उससे पहले इंपॉर्टेंट होता है उस चैप्टर का कंसेप्ट समझना। अगर आपने कंसेप्ट समझ ली तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करते हो, प्रॉब्लम जब हम सॉल्व करेंगे, सॉल्व करना बहुत आसान होता है हमारे लिए। अब यहाँ पे डिटेल थ्योरी आपको दी हुई है, आपके जो notes दिए, अभी कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, मैं हर चीज़ पे बात करूंगा। फर्स्ट सेशन है, पहले मैं इंट्रोडक्शन है, सब चीज़ें बता दे रहा हूँ आपको। डिटेल थ्योरी अब आप देख रहे हो यहाँ पे ये दूसरे कलर से नीचे हाईलाइट करा। और एक और चीज़, जब आप प्रिंट आउट लेंगे, अगर आप कलर्ड से ले सकते तो बेहतर है, लेकिन बहुत कॉस्टली अगर जाता है तो don't take it, black and white ले लेना, आप नॉर्मल प्रिंट आउट इसका ले लेना। आपके पास इसकी सॉफ्ट कॉपी तो रहेंगी, उसमें हमने कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रखी, पूरी फ्री है, खुद यूज़ करो, बांटो, जो करना है करो, ठीक है। अब ये जो है बेटा आपको जो हाईलाइट करा हुआ, आपको सॉफ्ट कॉपी तो आपके ऑब्वियसली कलर में ही रहेंगी, तो आप वहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे दूसरे कलर थे, जैसे मैंने यहाँ पर ऊपर जो डिस्कशन हुआ उससे रिलेटेड जो एग्जामिनेशन में ये आरटीपी, what is RTP में बात करता हूँ थोड़ी देर में, जो भी क्वेश्चन है, फॉन्ट बहुत छोटा स्क्रीनशॉट लिया इसलिए, लेकिन फॉन्ट आगे बढ़े आएंगे सब, ओके। तो ये उसी से जो हमने ऊपर डिस्कशन किया उससे ही रिलेटेड जो थ्योरी रहेंगी बेटा, उससे रिलेटेड सॉरी जो एग्जामिनेशन पे क्वेश्चन आए वो थ्योरी के नीचे, तो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, प्रैक्टिकल भी आते हैं। तो प्रैक्टिकल तो एक अलग सेक्शन दिया हुआ आपको चैप्टर में, वहाँ पे मैं सॉल्व करूंगा। जो एग्जामिनेशन अटेम्प्ट का है, जहाँ से आया वो सारी डिटेल वहाँ पे मैं लिख कर रखता हूँ। मगर जो थ्योरी बेस होता है तो वो थ्योरी बेस जब डिस्कस करते हो उससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जामिनेशन में, तो आप उसी के नीचे क्वेश्चन देखोगे, अच्छा ये आरटीपी मई 2019 के आरटीपी का क्वेश्चन है, तो वहीं पे मैं आपसे थ्योरी समझाऊंगा, फिर क्वेश्चन पूछूंगा, फिर हम उसको डिस्कस करेंगे। इसका मतलब बेटा एग्जामिनेशन क्वेश्चन हाईलाइटेड, ठीक है, एग्जामिनेशन क्वेश्चन जो आए हुए हैं आपके पहले वो वहां पे वहीं पे दिए हुए, हमने भी ऊपर डिस्कशन की और इसी के नीचे उसकी थ्योरी दी हुई, ठीक है। अदर क्वेश्चंस भी आते, थ्योरी बहुत कम आती है, तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन का भी एक अलग सेक्शन है, आप देखोगे आपके notes में देख भी सकते हैं, तो वहां से हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे, ओके। अब उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट रहते हैं तो वो भी मैं ऐसे हाईलाइट करके रखा हूँ, यहाँ पे हाईलाइट करेगा, okay, important point. So important point पॉइंट्स हाईलाइटेड। ओके, अब उसके बाद आप नीचे देख रहे हो चार्ट बने हुए। अब उसके बाद चार्ट्स डायग्राम भी आपके notes में जहां जहां ज़रूरत है वहां वहां पे बने हुए हैं। मतलब थ्योरी भी है, उसको फिर क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड है वो भी दिया हुआ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट भी करो, चार्ट भी बने हुए है वहाँ पे। ओके, अब ये रहे हमारे notes के बारे में, मतलब एक पार्ट का notes में बहुत से पार्ट है, मैं आपको एक एक डिस्कस कर रहा हूँ। So always focus on concept. अब उसके बाद जो आपको प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चंस हमको करना रहेगा, कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे बेटा कि पढ़ाने का तरीका ऐसा रहेगा, पहले मैं कंसेप्ट के बारे में बात करूंगा फिर मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। तो आपके notes में क्वेश्चंस दिए हुए जो क्लास में सॉल्व करना है, मैं जूम करता हूँ, स्क्रीनशॉट लिया हुआ है वहाँ पे, क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री इस तरीके से मैं सॉल्व करूंगा, आपके पास notes है, मैं यहाँ सॉल्व करूंगा और आपको समझाते जाऊंगा। ओके, कुछ क्वेश्चंस ऐसे आप लोगों के जो प्रैक्टिस ड्रिल के नाम से आपको दिए हुए दिख रहा है, आपको यहाँ पे प्रैक्टिस ड्रिल लिखा हुआ है, ठीक है, प्रैक्टिस ड्रिल लिखा हुआ है। ये जो क्वेश्चन है प्रैक्टिस ड्रिल वाले, ये भी आपके notes में क्लास के क्वेश्चन के नीचे दिए हुए रहते, उस सेक्शन के बाद दिए हुए रहते। और मैं आपको कहूंगा ये प्रैक्टिस ड्रिल मेरे लिए नहीं, ये आपके लिए मैंने बनाया, ये आपको करना होगा। तो मैं आज आपको, जैसे मैंने कोई क्वेश्चन कराया, मैं आपको बोलूंगा चलो क्वेश्चन नंबर वन टू होमवर्क है वो आपको करके आना है, तो प्रैक्टिस ड्रिल से फिर आप वो करके आओगे और फिर उसका डाउट रहा तो फिर मुझसे पूछेंगे। ओके, तो इस तरीके से हम लोग पढ़ेंगे आगे बेटा। अब जो कवरेज ऑफ क्वेश्चंस होता है, ये पहले इंट्रोडक्टरी वीडियो आया था कुछ दिन पहले, उसमें कहा था, लेकिन हमारी रेगुलर बैच का फर्स्ट सेशन है, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा इसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। हो सकता है कोई बच्चे यहीं से शुरू करो और यहीं से देखना है आपको। अब ध्यान से सुनो, वो जो क्वेश्चंस बुक में दिए रहे कहाँ कहाँ से आ सकते हैं बेटा। एक होता है पहला कि प्रीवियस एग्जामिनेशन क्वेश्चन है, कोई एग्जाम में आया है सीए इंस्टीट्यूट के, हो सकता है कि रिवीजन टेस्ट पेपर, उसको शॉर्ट फॉर्म आरटीपी कहते हैं। What is RTP? Her examination के पहले सीए इंस्टीट्यूट एक आरटीपी इश्यू करता है, उसमें हर चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस दिए हुए रहते हैं और इंस्टीट्यूट कहता है कि उसको कर लो एक बार एग्जामिनेशन के पहले। तो वो आरटीपी हर अटेम्प्ट के पहले आते तो उसमें भी क्वेश्चंस रहते। उसके बाद third ICAI study material question, जो सीए इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल है उसमें भी क्वेश्चंस दिए हुए दिए रहते। उसके अलावा कुछ क्वेश्चंस मुझे भी लगता है कि ये क्वेश्चंस होना चाहिए, वो ना ही तो एग्जाम में आए, ना ही तो आरटीपी में दिए, ना ही तो सीए इंस्टीट्यूट के मटेरियल में दिए बेटा। मुझे लगता है नहीं वो क्वेश्चन भी जरूरी है, वो क्वेश्चन भी करना चाहिए, तो वो भी हमारे notes में कवर है। इसका मतलब ये जो आपको notes प्रोवाइड करे गए बेटा, इसमें सारी की सारी चीजें कवर है, सारी की सारी चीजें कवर है बेटा। सो यहाँ पे वर्चुअल प्रॉफ्स के जो आपको notes प्रोवाइड कर रहे हैं अकाउंटिंग के बेटा, उसमें ये अकाउंटिंग की जो बुक्स है ठीक है, उस तो आप एक एक चैप्टर्स को डाउनलोड करना, प्रिंट आउट लेना और थोड़ा प्रॉपर रखना इज्जत से उसको। ऐसे नहीं करना आपने कि उसको उठाए और हमने बस आज ये फर्स्ट चैप्टर, क्योंकि ना कई बार तो मैं बुक में बोलता हूँ जो आपको notes प्रोवाइड करेगा उसमें ये क्वेश्चन पे ये पॉइंट पे ये लिखो, इंपॉर्टेंट है, रिवीजन के वक्त आपको याद रहना चाहिए। जैसे क्वेश्चन पढ़ता हूँ उसका इंटरप्रिटेशन भी बोलता हूँ कि इसका ये मीनिंग होता है, लिख रखना, रिवीजन करे वक्त तकलीफ नहीं जाना चाहिए आपको, मैं कहता हूँ ऐसा, तो फिर आपसे लिखवाता भी वहाँ पे। तो ये गड़बड़ बिल्कुल भी नहीं करना बेटा कि आपने सपोज चैप्टर नंबर वन टू जो भी हम शुरू हुए तो प्रिंट आउट लिए, और ऐसा नहीं करना कि आपने उससे अभी पढ़े और वो फिर notes कहाँ गए आपको नहीं पता, फिर बोले अरे पीडीएफ तो अवेलेबल है, क्या दिक्कत है, घूम भी गए तो क्या हुआ, ये हार्ड कॉपी घूम भी गई तो क्या हुआ, डाउनलोड करेंगे फिर से हम बाद में उसके, नहीं, वो बहुत डेंजरस है। I tell you why, क्यों? क्योंकि आपको मैं कुछ लिखाता हूँ उन बुक उसमें सारी चीज़ें, लेकिन कई बार क्वेश्चन का इंटरप्रिटेशन रहता है, देखो उसका ये मीनिंग निकलता है, तो मैं बोलता हूँ कि क्वेश्चन भी आप वहीं लिख लो कि उसका ये मीनिंग निकलता है। क्यों? क्योंकि जब आप रिवाइज करो जब दिक्कत नहीं है। अब आपने वो पेजेस तो घुमा दिए बेटा, वो मटेरियल तो घुमा दिए, अब बाद में डाउनलोड करके प्रिंट आउट ले भी लोगे तो क्या वो जो आपने हाथों से लिखे थे वो तो उसमें नहीं रहेगा ना, नए प्रिंट आउट नहीं रहेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रॉपर थोड़ा सा खर्चा कर लो, एक फाइल लेके आओ स्टेशनरी से और प्रिंट आउट लेके चैप्टर सब पे हेडिंग है प्रॉपर, चैप्टर नंबर वन टू ऐसे आते जाएं। चैप्टर नंबर वन दिए तो उसको आपने उसमें बराबर लगा दिए, फिर टू को लगा दिए, ऐसे सीक्वेंस में आप लगाते जाओ तो आपकी एक फाइल बन जाएंगी पूरे notes की, ठीक है, ओके। तो हम लोगों को यहाँ पे आ, आपके बुक जो उसके अलावा आपको कुछ भी, मतलब मैं साफ कह दे रहा हूँ आपको, कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है, इसमें सारी चीजें कवर रहेंगी। आप देखना, ऑब्जर्व करना, जब मैं क्वेश्चन शुरू करूंगा ना, you will observe, अरे सर ये तो यहाँ दिया है, सारी चीजें कवर। तो चार दस बुक नहीं पकड़ना, एक बुक करना है आपको जो मैं आपको दूंगा उसको हंड्रेड परसेंट करना, उसमें फिर एक, एक वर्ड भी नहीं छोड़ना है आपको, उसको फिर हंड्रेड परसेंट पढ़ना है बेटा, ओके। और बिलीव मी, अगर आपने सारी चीजें इस तरीके से पढ़े जैसे मैंने आपसे कहा बेटा, तो to score ninety plus in accounts आप बिल्कुल कर सकते हो, आप कर सकते हो, ये इम्पॉसिबल नहीं है, आराम से पॉसिबल है, बस स्ट्रैटेजी वैसी होना हमारी। आप एक प्रोफेशनल कोर्स करने जा रहे हो, कंसेप्ट पे आपका बहुत फोकस होना, आप डिसिप्लिन होना, रेगुलर जो मैं होमवर्क दे रहा हूँ प्रॉपर होमवर्क करना है, और जिस तरीके से एग्जाम के दिन तक मैं आपको लेके जाऊंगा, मतलब हम लोग पीछा नहीं छोड़ेंगे, ये कोर्स खत्म बाद मैराथन लूंगा, फिर आपसे कुछ डाउट रहा डाउट सेशन कंडक्ट करते जाऊंगा, एग्जाम के एक दिन पहले भी अगर कुछ डाउट रहा तो उसके लिए मैं सेशन रखूंगा, आपसे बात करूंगा, don't have to worry for all that. लेकिन आपको मेरी इंस्ट्रक्शन फॉलो करना होगा बेटा, और ये इंस्ट्रक्शन को जब आप फॉलो करोगे, बिलीव मी, मेहनत करोगे, नाइन्टी प्लस आप स्कोर कर सकते हो। एम आपका एम बहुत हाई होना चाहिए, हमेशा बहुत एम हाई होना चाहिए। जो भी चीज़ करो आप, मतलब आप महंगी चीज़ के बारे में नहीं कह रहा हूँ कि मैं कह, मेरा कहने का मतलब यहाँ पे जब भी आप कोई चीज़ पिक करते हो, जैसे आपको पढ़ना है, तो आप हमेशा सबसे जो अच्छा होता है उसकी चाहत रखा करो। जैसे यार 90 प्लस, और क्या होता होगा, सीए फाउंडेशन पास, क्या पास नहीं, रैंक लाना है, इस तरीके से आपको सोचना। ऐसा आप सोचोगे बेटा तो फिर आपको खुद को भी एक मोटिवेशन रहता है लाना है और अचीव आप कर सकते हो, ठीक है। वक्त आएगा तो मैं बताऊंगा आपने ट्वेल्थ तक कैसे पढ़े उसका इंपॉर्टेंस नहीं है। आप हो सकता है एवरेज स्टूडेंट हो सकता है बहुत शार्प हो, हो सकता है बिलो एवरेज हो। अब आप एक, एक जगह पे आप तीनों, आप तीनों लेवल के स्टूडेंट हैं, वो बहुत शार्प है, एवरेज है और बिलो एवरेज है, एक लेवल पे आज सब खड़े हुए हैं। जो मेहनत करेगा वो सीए कोर्स कर जाएगा, जो मेहनत करेगा वो सीए कोर्स, वो चार्टेड अकाउंटेंट बन जाएगा। मेहनत करना है सिर्फ, ओके। और aim should be so high, rank का एम होना आपका, ठीक है, आपको रैंक लाना, इस तरीके से आपको सोचना रहेगा। डिसिप्लिन रखो और जैसे जैसे रोज आपको इंस्ट्रक्शन दी जाएंगी वैसे वैसे आपको करना रहेगा, ओके। अब मेरी आपसे ना कुछ ज़्यादा नहीं, थोड़ी बहुत एक्सपेक्टेशन। क्या एक्सपेक्टेशन है मेरी आपसे बेटा? पहली एक्सपेक्टेशन है मेरे कि you should be regular in class. ऐसा आपको वीडियोस देख रहे हैं लेकिन it is not like that कि नहीं यार अभी तो वीडियोस तो अवेलेबल है, फिक्र की बात नहीं है, मैं 20 दिन बाद चेक करता हूँ, 21 दिन बाद, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। डेली जो रहता है ना, जैसे बस डेली ये डिसिप्लिन ला लो बस आप कि रोज का रोज का देखना आपको एक वीडियो, वो ध्यान में रखा जाता है बच्चा कि इतना देख सकता उतना आवर्स का ही वीडियो रिकॉर्ड करा जाता है, तो उतना ही आपको करना रहेगा, उतने ही, मगर रेगुलर हो। एक वीडियो, एक देखिए, देखिए सेकंड, जैसे जैसे ऐसा ना आज देखिए फिर 25 दिन बाद देख रहे, तो दैट इज डेंजरस, क्योंकि लिंक भी टूटता है। आप बोलेंगे वीडियो तो अवेलेबल है, फर्स्ट देखिए लेक्चर, लेक्चर नंबर 2 देख लेंगे एक हफ्ते बाद, नहीं, दैट इज वेरी डेंजरस, आपका लिंक टूटेगा बेटा। शुड बी रेगुलर, तो आपको कंसिस्टेंसी बनी रहेगी, रेगुलर आप उसको देखो तो आपको पढ़ने में भी लिंक होगा और आसानी जाएगी। Second point, always focus on concept. मैंने आपसे कह चुका हूँ कंसेप्ट पे आप बहुत ध्यान देंगे, इसलिए प्रोफेशनल एक कोर्स है बेटा, ओके। सी अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब एक बहुत रिस्पेक्टफुल प्रोफेशन है, सोसाइटी में बहुत कम होते हैं, बहुत कम लोग सीए बनते हैं। तो ऐसा क्यों होता है कि कम लोग बनते, सब लोग क्यों नहीं कर लेते? बहुत लोग पढ़ने आते लेकिन सब नहीं कर पाते, लेकिन आप करोगे, डोंट वरी। सब क्यों नहीं कर पाते? क्यों बेटा? क्योंकि कंसेप्ट पे फोकस करना पड़ता है यहाँ पे, लॉजिक क्या है उस पर ध्यान दो तो फिर एग्जामिनेशन आप क्रैक कर पाते हो आसानी से। तो always focus on concept. To regular homework regularly, आप होमवर्क रेगुलर करो। मैंने आपसे कहा कि आपका जो होमवर्क है वो रेगुलर होना, मैंने आपसे जैसे आज आपको बोला क्वेश्चन नंबर 2 करो तो आपको करना ही है। ऐसा होता है ना, बिना खाना खाए नहीं सोते, नींद नहीं आती सर, भूख लग रही है, खाना तो खाएंगे ही हम, बस वैसा ही ये मेहनत है आपकी, कुछ वक्त की मेहनत है बेटा। जब पास हो जाओगे आपको इतनी खुशी मिलेगी, इतनी खुशी मिलेगी। मैं आपको एक चीज़ कहता हूँ, जिस दिन मैं सीए बना था ना, उसकी जैसी फीलिंग मुझे आज तक नहीं है। I became CA in 2011, ठीक है, मैं 2011 में सीए बना, उसके जैसे 10-11 साल हो गए, उसके जैसी फीलिंग उस दिन जैसी आई थी मुझे आज तक नहीं। एंड बिलीव मी, जिस दिन आप ये टाइटल सीए का आपके सामने लग जाएगा, बिलीव मी बेटा, कि जो मेहनत आपने की है, ये मैं अभी फाउंडेशन की बात कर रहा हूँ, जिस दिन आप फाउंडेशन का एग्जामिनेशन रैंक लाओगे और बहुत अच्छे से पास कर जाओगे बेटा, वो जो आपको खुशी मिलेगी उस खुशी के सामने ये मेहनत कुछ नहीं लगेंगी उस दिन। आज आपको लगेगा यार कितनी मेहनत करना पड़ रहा है, कितनी मेहनत करना पड़ रहा है, लेकिन जिस दिन आप क्रैक कर जाओगे, रैंक ले आओगे, बहुत अच्छे नंबर से पास हो जाओगे, आपको इतनी खुशी मिली, मिलेगी तो खुशी के सामने लगे यार वो मेहनत तो कुछ भी नहीं थी, मज़ा आ गया। इसीलिए आप बस रेगुलर लो, होमवर्क करो, मेहनत रहो, मोटिवेटेड रहो, आप आसानी से कर जाओगे, ठीक है। अब आते हैं हम डाउट्स पे। तो डाउट सेशन के बारे में बताया गया आपको पहले भी कि special doubt live doubt session conduct करा जाएगा और उसमें आपको जो भी डाउट होंगे वो आप पूछे जाओगे। लेकिन इतने सालों से सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ तो इस तरीके से पढ़ाता हूँ कि बच्चों को डाउट्स आए ना, लेकिन आना भी चाहिए, आ भी सकते, अगर आए तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जो डाउट सेशन है तो आप उसमें बिल्कुल मुझसे पूछोगे, ओके। और डाउट्स पूछना मतलब कभी भी क्या होता है, कोई चीज़ अगर दिमाग में रह जाती है तो हमें सोचते रहते कि यार मेरे को ये नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता, और फिर आगे का जो पढ़ाई रहता है उस पर भी इंसान यही सोचते रहता है यार ये क्या था, ये क्या था। तो ऐसा होना नहीं चाहिए। मेरे साथ होता था, मुझे कोई डाउट आता था और हमारे वक्त ऐसा नहीं होता था कि हम फ्रीली टीचर से पूछ लीजिए जैसे आप लोग पूछ सकते हो हमसे, तो नहीं होता था। तो हम लोग सोचते थे, डर लगता था हमारे वक्त कि यार पूछे तो नहीं, फिर सोचते थे कि क्या कहूँगा, क्या होगा, क्या होगा, और उसमें क्या होता है फिर जो आगे का पढ़ना रहता है वो भी नहीं हो पाता अच्छे। तो आस्क डाउट। लेकिन मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूँगा, आप बिल्कुल डाउट पूछो। तो ये चीज़ ध्यान रखी जाती है जब मैं पढ़ाता हूँ कि डाउट्स आए ना, सारी चीज़ें एक्सप्लेन बेसिक से एकदम छोटे छोटे पॉइंट सारी चीज़ एक्सप्लेन करता हूँ। दूसरी चीज़ डाउट आए ना, ये मेरा एम रहता है, और आए भी तो आप पूछ सकते हो बिल्कुल बेटा, ठीक है, इस चीज़ को ख्याल रखें। हाँ मैं कह रहा था ये चीज़ पे बस इंपॉर्टेंट है कि जब आप डाउट पूछते हो तो आप पूछो, लेकिन ऐसा नहीं करना कि एकदम से पूछे। मतलब आई मीन टू से जब आप प्रैक्टिस, प्रैक्टिस ड्रिल में जब क्वेश्चन करोगे, अपने कोई लेक्चर देके, तो उसके बाद कोई पॉइंट को खुद से भी सोचने की कोशिश करना। क्यों? क्योंकि आप पूछ सकते हो, आप पूछोगे भी फिर भी आपके दिमाग में नहीं आया तो एक बार सोचो, दो बार सोचो, तीन बार सोचो, क्यों ऐसा हुआ होगा। अगर बाई चांस फिर भी डाउट है तो आप पूछो। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि पहले आप सोचो, क्योंकि आपको सोचने की आदत होगी। अगर सोचने की आदत नहीं हुई तो आप फिर आपका सेल्फ डेवलपमेंट नहीं होता, आप फिर बहुत डिपेंडेंट, आप डिपेंडेंट हो ही अभी फैकल्टीज पे। लेकिन बेटा अपनी भी एक आप आदत डालो कि खुद से सोचा करो। खुद से सोचोगे तो शुरू में तकलीफ होती है और सोचना पड़ रहा है, लेकिन वो आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल धीरे धीरे बढ़ाता है, आगे चल के खुद आप इंटरप्रेट कर पाते हो। तो इट टेक्स टाइम, आप खुद से भी कोशिश करना कभी कोई डाउट आए तो, और उसके बाद भी अगर नहीं समझ रहा है तो then definitely you can ask me. तो मैंने आपको ब्रीफ बताया कि किस तरीके से हम लोग ये पढ़ेंगे। अब आ, पहले कह दूं कि मैं जब हम लोग चैप्टर नंबर टू अकाउंटिंग प्रोसेस से शुरू करेंगे, वन को हम बाद में करने वाले, डोंट हैव टू वरी। लेकिन उस चैप्टर पे भी आने के पहले हमेशा बहुत मैंने कहा कि इंट्रोडक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है।
तो अभी जो मैं बात कहूँगा बेटा उसको बस आपको ध्यान से सुनते जाना है। साइंस वाले don't have to worry. अब आप देखोगे कैसे हम नीचे एकदम छोटे छोटे पॉइंट से मैं आपसे शुरू करूंगा और हम बहुत मजा आएगा सब्जेक्ट में, है ना। और हमको करके दिखाना, 90 प्लस हमारा टारगेट है, मार्क्स हमारे आना चाहिए और आएंगे। बस आप मेहनत मेरे साथ आपको वैसी करना रहेगा। एक चीज़ ख्याल रखना अभी से बेटा, फर्स्ट डे तो मे बी शायद आप रेडी नहीं होंगे पूरे तरीके से। आपको जो notes दी गए उसके प्रिंट आउट लेके रखो, प्रॉपर एक फोल्डर लो और फोल्डर में रखो, ठीक है। दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट है, दो नोटबुक आप मार्केट से खरीद ले आना। अकाउंट्स की मैं बात कर रहा हूँ अभी, दो नोटबुक आप मार्केट से खरीद ले आना। एक नोटबुक वो रहेंगी बेटा, एक नोटबुक वो रहेंगी जो क्लास के क्वेश्चन, जो भी मैं अभी डिस्कशन करूंगा, मैं बोलूंगा चलो लिखना है आपको, इवन दो notes में रहता है, लेकिन कई बार ऐसी कहानी बनाता है एंड ऑल that, तो आपको अंडरस्टैंडिंग लेवल उससे बढ़ता है, रिवीजन के वक्त आसान आता है, आप उसको देखते अच्छा सर ने ऐसा बोले थे, तो आसान होता है। तो सारी चीज़ें जो हम क्लास में आप ये वीडियोस जो भी देखोगे तो सारी चीज़ें आपको एक बुक में लिखना है। उसके बाद एक आप दूसरी बुक बनाओगे बेटा, that is for practice. तो वो किसके लिए रहेंगी, प्रैक्टिस ड्रिल। तो प्रैक्टिस के जो क्वेश्चन रहेंगे, सोल्यूशन आपको मैं पहले ही कह रहा हूँ, सोल्यूशन आपको notes में प्रैक्टिस ड्रिल के क्वेश्चंस के दिए हुए, लेकिन आपको वहां पे किए क्यों दिए गए कि पहले आप सॉल्व करोगे और फिर उससे जाके आप क्रॉस चेक करोगे ये सही करेगा कि जहाँ गलती करे समझ में आएगा अच्छा ऐसा था। तो दो नोटबुक लेना, अकाउंटिंग सब्जेक्ट है, अकाउंट से सब उसमें बनाना होता है, जगह ज़्यादा लगती है तो एकदम छोटे रजिस्टर मत लेना, थोड़े से ब्रॉड रहते वो लेना आपने, ठीक है। बहुत क्वेश्चंस करना, बहुत रजिस्टर्स लगते हैं, ठीक है। थोड़ा बड़ा ही रजिस्टर लिया आपने, 300 पेज का भी लिया तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से और लग जाएंगे आपको रजिस्टर, बहुत लगते हैं, बहुत क्वेश्चन सॉल्व करना होता है बेटा। तो दो नोटबुक लो, एक क्लास के जो डिस्कशन होगा क्वेश्चन सारे आपके करेंगे, और एक दूसरा फॉर प्रैक्टिस ड्रिल। तो आप हेडिंग देना proper practice drill chapter number 1 की आप प्रैक्टिस करोगे, तो जब रिवाइज करोगे पहली बुक से भी देखना जो क्लास में हुआ, जो आपको होमवर्क दिए गए तो वहां से भी आप फिर देखोगे। एक और चीज़ की आदत रखना बेटा, कैसा होता है कि जब हम क्वेश्चंस करेंगे, हर क्वेश्चन में शुरुआत में तो बहुत से क्वेश्चंस हम करेंगे, फिर आगे भी जाएंगे तो क्वेश्चन में कुछ कुछ क्वेश्चन आगे कभी ऐसा भी होता है कि एक क्वेश्चन अभी करो, उसके बाद वाला क्वेश्चन 90% वैसे ही था, एक नई चीज़ कोई हमने सीखी अभी। तो क्या होता है एग्जामिनेशन के वक्त हमारे पास इतना टाइम नहीं होता, तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है हाईलाइटर यूज करना, उसको आपके जो notes दिए गए उसमें हाईलाइट कर देना कि आप देखोगे क्वेश्चन में अच्छा ये क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, लेकिन सर ने इसको हाईलाइट करने बोले थे, तो ये पॉइंट नया है। तो चलो अभी समय नहीं है ना अपने पास एग्जाम के वक्त, बहुत पढ़ना रिवाइज करना रहता है, तो ये देख लो इसमें नई चीज़ क्या, बाकी तो वैसे ही जो पिछले क्वेश्चन में देखे, तो आपका टाइम बचता है। तो हाईलाइटर भी यूज़ कर, मगर हाईलाइटर ऐसा नहीं कि इतना यूज़ करे कि पूरे बुक ही हाईलाइट कर दिए। मेरा हॉस्टल में एक फ्रेंड था, इतना notes को हाईलाइट करता था, तो मैं बोलता था मेरे भाई जो हाईलाइट करे हुए, जो हाईलाइट करे बाद जो पॉइंट बच गए ना वो मेरे को कम लग रहे, तो वो पढ़ना है क्या? बोले नहीं यार जो हाईलाइट करे तो हाईलाइट तो इतना किया पूरी बुक ही उसने भर दिया उससे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट को हाईलाइट करना, मैं आपको बताऊंगा कैसे आप करते हैं। तो दो नोटबुक ले, फर्स्ट ऐसा नहीं कि अभी आप क्या करेंगे आगे, नहीं, अभी आपको जरूरत, या नोटबुक होंगी फ्रेश तो बहुत अच्छा है, वहां से लिख लो, अदरवाइज थोड़ा सा मैं लिखाऊंगा, लेकिन जो चीज़ मैं कहूँगा उसको प्रॉपर अभी रफ में भी लिखे तो चलेगा। आप एक नोटबुक मार्केट से ले आना बढ़िया ज़्यादा पेजेस की और फिर उसमें ड्रॉ कर लेना, ठीक है। मैं जो चीज़ कहूँगा लिखना आपको लिखना है। वो बोलेंगे सर क्योंकि जब आप रिवाइज करोगे आप कनेक्ट कर पाओगे उसको आसानी से, ठीक है। अभी मैं, आ, आप अपने नोटबुक में आओ, अभी आपने वहां पे हेडिंग देना इंट्रोडक्शन करके। क्या हेडिंग दोगे बेटा? इंट्रो, इंट्रोडक्शन, ओके। अब आप, अभी मैं चैप्टर नंबर टू पे आया नहीं, उसको मेरे को वक्त है अभी आने पे, अभी मेरी बातों को अच्छे से बस इंट्रोडक्शन हेडिंग देना और इसको लिखना बेटा, ठीक है। अब पहले समझने पे फोकस करना, आप वीडियो पॉज, मैं ऐसा कोशिश करूंगा साथ में लिख पाए, लेकिन आप थोड़ी सी मेरी बातों को भी बहुत ध्यान से सुनते जाओगे बेटा, ओके। अब क्या चीज होती है यहाँ पे, अब आप सोचो और इमेजिन करो, ठीक है, अभी आपको इमेजिन करना है। हर बंदा अपनी रोज की लाइफ में कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है। ध्यान से बातों को सुनते जाओगे। इकोनॉमिक एक्टिविटी में हम डे टू डे लाइफ में इन्वॉल्व होते हैं, एवरी इंडिविजुअल, ठीक है। अभी मैं कहता हूं क्या चीज है, every individual performs perform some kind of economic activity. अब आप मुझे बताइए बेटा, आप डेली लाइफ में कहीं ना कहीं हम लोग कोई लेन देन में इन्वॉल्व होते हैं। अभी तो आप बच्चे तो नहीं, मतलब आप जब जिम्मेदारी आएंगी जब तो और हो जाता है। एग्जाम्पल अगर हम देखें, कोई लेन देन, कुछ पैसे की बात, कुछ लेन देन हर कोई डेली लाइफ में इन्वॉल्व होता है। अब आप में से बेटा आपके जो पेरेंट्स होंगे, किसी के पेरेंट्स ऐसे होंगे जो जॉब करते होंगे, अभी सोचते जाना आपको हर एक चीज, जॉब करते होंगे, किसी के पेरेंट्स के बिजनेस होंगे। तो अगर कोई जॉब करता है तो उसे हम कहते हैं सैलरीड पर्सन, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, सैलरीड पर्सन। सैलरीड पर्सन हम उसको कहते हैं। अब ये भी तो कुछ ना कुछ पैसों के इसमें इन्वॉल्व होता होगा, सैलरीड पर्सन भी पैसों के इसमें इन्वॉल्व होता है। कैसे होता है सर पैसे, मतलब अब इसे सैलरी मिलती, ही गेट सैलरी, हाँ, तो आप सैलरी मिलती है, आपके कुछ पेरेंट्स होंगे, किसी को जॉब करते हुए, दे कैन कनेक्ट इट कि वो उनके सैलरीड पर्सन रहते, हर मंथ उनको सैलरी मिलती है उस काम के लिए, और वो इस पैसे को खर्च करते, खर्च करते बहुत सी चीज़ों में। एग्जाम्पल मैं कुछ यहाँ पे लिखता हूँ, जैसे कि कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे वो खर्च करते होंगे बेटा, ग्रॉसरी हर महीने घर की लाना होगा, एग्जाम्पल लिख रहा हूँ, बहुत जगह खर्च करते होंगे, कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि ग्रॉसरी लाते होंगे ना, घर का जो राशन है वो उसको लिए सैलरी आई, फिर ग्रॉसरी लेकर आए। उसके बाद बच्चे जिद करते सर कपड़े ये, तो फिर क्लॉथिंग पे कपड़े कुछ खर्च होते। आपके एजुकेशन पे भी तो वो खर्च करते हैं ना, आपके एजुकेशन पे भी तो वो खर्च करते बेटा पैसा। उसके बाद फिर एक सैलरीड पर्सन का ड्रीम होता है, हर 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 घर पे एक ड्रीम होता है कि अपना खुद का घर हो, फिर वो कंस्ट्रक्शन करते या घर खरीदते, कंस्ट्रक्शन ऑफ, मैं ऐसा लिख देता हूँ यहाँ पे कंस्ट्रक्शन ऑफ, एक सेकेंड, कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस है ना, घर खरीदते हो या उसका कंस्ट्रक्शन करवाते तो वहाँ खर्च करते। तो एक सैलरीड पर्सन भी हमारा खर्च करता है, उसके पास सैलरी आती है और वो खर्च करता है, तो वो भी एक पैसों की लेन देन के इसमें इन्वॉल्व रहता है बेटा, ठीक है। अब अलग-अलग लोग होते हैं, किसी के पेरेंट्स ऐसे होंगे जो बिजनेस करते हैं, तो सपोज ये बिजनेसमैन है, ये बिजनेसमैन है बेटा, ये बिजनेसमैन ने अब इस बिजनेस में दो अलग है, ये बिजनेसमैन है इसके, ठीक है, ये बिजनेसमैन है बेटा, ठीक है, जगह नहीं तो मैं नीचे लिखा हूं, बिजनेसमैन है, उसने बिजनेस में पैसा लगाया। क्यों पैसा लगाया? क्योंकि वो कमाना चाहता है। तो ये दो अलग चीज है, बिजनेसमैन एक अलग चीज है और एक बिजनेस अलग चीज है हमारी यहाँ पे। तो उस इंसान ने इसमें पैसा लगाया, तो कुछ किसी, किसी के पेरेंट्स रहते जो जॉब करते, दे गेट सैलरी, मगर जो कोई ऐसे रहते जो बिजनेस करते, बिजनेस में पैसा लगाते, फिर मंथली बिजनेस में से कुछ पैसा निकालते अपना घर चलाने के लिए। अब बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपसे बात करता हूँ बेटा, तो ओनर क्या चाहता हूँ, कोई भी बिजनेस का जो मालिक है वो ये चाहेगा कि मेरा उस बिजनेस से कितना प्रॉफिट हो रहा है, वो कैसे परफॉर्म कर रहा है। तो उसको उस चीज को वो जैसे कि वो लिखता हूँ कि भाई सेल्स कितना हुआ मेरा, एग्जाम्पल हाइपोथेटिकल में लिख रहा हूँ, एक लाख पचास हजार रुपए का मेरा सेल्स हुआ। अगर कोई चीज आपने बेचे हो तो खरीद के भी लाए होंगे बेटा, तो आपने परचेज करके लाए होंगे। अगर सपोज कोई चीज आपने परचेज करके लाए बिजनेस में एक लाख रुपए की, तो एक लाख रुपए की चीज खरीद के लाए थे, मैंने बेचा वही चीज को, ऑब्वियसली प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके हम बेचेंगे ना, तो बेचा मैंने उसको पचास हजार रुपए में बेटा।
फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में मैंने उसको क्या किया बेटा, सॉरी, एक लाख रुपए की चीज़ थी, एक लाख पचास हजार रुपए में बेचा, तो पचास हजार रुपए का मेरा प्रॉफिट हुआ। लेकिन क्या और कोई खर्चे नहीं, जो चीज खरीद ले आया था उसको मैंने बेचा बेटा, एक लाख की चीज को एक लाख पचास में बेचा तो पचास हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया। लेकिन क्या कोई और खर्चे नहीं होते होंगे बिजनेस के? सोचिए बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू सोचिए, जो बिजनेस में और खर्चे होंगे, हो सकता है वहां का रेंटल होगा, एक रेंटल एक्सपेंस होंगे, रेंट का खर्चा आता है, वो अगर मैं कहता हूं यहाँ पे एग्जाम्पल दस हजार रुपये रह गया, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल आता हूँ उस बिजनेस का, वो भी तो एक खर्चा है ना बेटा, इलेक्ट्रिसिटी बिल आता हूँ, वो मैं पांच हजार रुपये लिख लेता हूँ, वो पांच हजार रुपये का। उसके बाद वहां पे लोग काम करते होंगे, उन्हें सैलरी देता हूँ, एग्जाम्पल दस हजार रुपये, छोटे छोटे फिगर ले रहा हूँ सिर्फ समझाने। तो मेरे पचास हजार रुपये में से फिर और खर्चा हो गया कितने के, दस दस पच्चीस हजार, तो मेरा यहाँ पे बचता है पच्चीस हजार रुपये। कितना बच रहा है बेटा, पच्चीस हजार रुपये बच गया। तो ये मैंने बेचने पे मिले एक लाख पचास हजार रुपये, लाख रुपए का खरीदा था गुड्स, जो बेचा उसको खरीदना भी तो पड़े, कोई चीज मैं बेचूंगा तो पहले खरीद के लाता हूँ उसको। और फिर इसके बाद रेंट पे किया खर्चा, इलेक्ट्रिसिटी, सैलरी, ये सारी चीजें खर्च हुए, तो पच्चीस हजार रुपये यहाँ पे वो बच रहा है। तो ये हुआ मेरा प्रॉफिट। अब ये बिजनेसमैन जो था, जो बिजनेस रन करता था, वो चाहेगा कि नहीं चाहेगा कि मुझे ये पता रहे कि मेरा बिजनेस में से कितना प्रॉफिट हुआ। अब मुझे बताओ, कोई ये बिजनेसमैन, यहाँ तो छोटे ट्रांजैक्शन है, अगर ये जो छोटे छोटे अमाउंट है यहाँ पे, कोई बड़े अमाउंट नहीं, ये याद हो जाए, लेकिन कोई बिजनेसमैन में अभी थोड़ी देर में हम आएंगे, थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर्स होते, करोड़ों रुपए के सेल्स होते, क्या एज ए ह्यूमन बीइंग हमें ये पॉसिबल होता है कि अपने दिमाग में रखे? नहीं, तो हमें लिखना होता है। अभी उस पर मैं आता हूं, लिखना होता है बेटा। लेकिन क्या जो ये हम हिसाब किताब लिखते हैं अपना अपना परफॉर्मेंस देखने के लिए कि बिजनेस में से कैसे करना है, और या जो इंडिविजुअल है क्या ये सब अकाउंटिंग करते हैं क्या? जैसे आपके पापा अगर सैलरी पर अगर जॉब करते तो क्या वो अकाउंटिंग करते होंगे? वो नहीं करते होंगे शायद, लेकिन चाहे तो वो कर सकते। क्यों नहीं करते होंगे? क्योंकि वो बहुत ज्यादा लेन देन नहीं करते, उनको ऐसा कुछ जरूरत नहीं कि अकाउंटिंग जब करी जाती जब बहुत ट्रांजेक्शन हो, चाहे तो वो अभी भी कर सकते, लेकिन क्यों? क्योंकि बोले सर थोड़े बहुत लेन देन है, उसमें कुछ ऐसा मुझे बस सैलरी कितनी आती है उससे घर चलाना है, बस हो गया, बच्चों की फीस पे करना, that's it. लेकिन बिजनेसमैन अकाउंटिंग जरूर करता है। क्यों बिजनेसमैन अकाउंटिंग करता है? क्योंकि वो चाहता है कि मेरे बिजनेस परफॉर्म कैसे कर रहा है, उसमें कितना प्रॉफिट हो रहा है, उस चीज को पता लगाने। ओके, अब कभी-कभी गवर्नमेंट, कभी-कभी क्या गवर्नमेंट भी हमसे टैक्स कलेक्ट कलेक्ट करती है, जो देश चलाना होता है, हमारी जो कंट्री चलती है, डिफेंस पे खर्चा होता है, रोड पे खर्चे होते हैं, बहुत से खर्चे होते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स पे खर्चे होते हैं, बच्चों के पे, फिर हमारे कंट्री में एजुकेशन पे जो गवर्नमेंट खर्चा करती है, ऑल that कहाँ से खर्चे होती है? टैक्स कलेक्ट करती है। तो गवर्नमेंट चाहती चलो लिखो तुम हिसाब किताब, ताकि हमको पता चले तुमने प्रॉफिट कितना कमा, और वो प्रॉफिट पे हम वो प्रॉफिट का कुछ हिस्सा हम लेंगे, हमको कुछ टैक्स पे करना पड़ेगा, उसे टैक्स कहते हैं कि ताकि देश चला सके हम लोग भी। तो वो भी हमसे कहते हैं कि इस चीज को लिखो, तो लिख वो सैलरीड पर्सन भी कर सकता है, उसको लिख सकता है अपने हिसाब किताब को, वो बिजनेसमैन भी अपने बिजनेस का हिसाब, अपना इंडिविजुअल खुद का भी कर सकता है, वो बिजनेस का हिसाब किताब स्पेशली वो लिखते हैं, क्यों? ताकि वो परफॉर्म कैसा करे वो हम पता लगा पाए। अब देखेंगे यहाँ पे एक चीज मैं थोड़ा सा एक टर्म्स आपको बता दूं। ये जो मैंने ऊपर लिखा, सेल्स हुआ, परचेज पे खर्चा हुआ, रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, सैलरी, इसे हम ट्रांजैक्शन कहते हैं। ट्रांजैक्शन का मतलब कोई business dealing, a business dealing measured and expresses in terms of money is called transaction. कोई बिजनेस डीलिंग जिसको हम पैसों में तोल सकते हैं, जिसकी कोई वैल्यू रहती है, जो मॉनेटरी टर्म में उसकी हम उसको वैल्यू करते, उसे हम ट्रांजैक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? उसे हम ट्रांजैक्शन कहते हैं। ओके, तो ये हमारा ट-, अब एक और चीज, छोटा सा डिफरेंस होता है, आगे हम देखेंगे, अभी तो बहुत इनिशियल स्टेज पे हम जब ट्रांजैक्शंस को, हर ट्रांजैक्शन को अपने हमको लिखना पड़ता है ताकि हम परफॉर्मेंस ध्यान रखें, हमारा प्रॉफिट कितना हो रहा है, हमारा ये लॉस तो नहीं है बिजनेस में, पता रहना चाहिए। लेकिन उन ट्रांजैक्शन की वजह से कोई आउटपुट जब आता है, वो भी मॉनेटरी टर्म में हो, उसको मेजर करते तो उसे हम इवेंट कहते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? अब देखो ये जो ट्रांजैक्शन हुए, जब भी तो प्रॉफिट हुआ ना आपका, वो ट्रांजैक्शन की वजह का ही वो कॉन्सिक्वेंस है, वो ट्रांजैक्शन का कॉन्सिक्वेंस है कि वो आपको प्रॉफिट हुआ बाद में, तो वो प्रॉफिट जो हो उसे हम इवेंट कहते हैं। प्रॉफिट खुद में कोई ट्रांजैक्शन नहीं था, वो ट्रांजैक्शन की वजह से प्रॉफिट हुआ बेटा। तो हम लोग बिजनेस में ऑब्वियसली ट्रांजैक्शन को तो लिखते ही है, साथ में हम इवेंट को भी लिखते जो मॉनेटरी टर्म्स में हमारी ये होती है। ओके, सो ए हैपनिंग यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये इवेंट है, ये इवेंट वाला पार्ट है, नीचे जो प्रॉफिट है, a happening as a consequence of transactions, a result या a result is called इवेंट ये क्या कहलाता है? इवेंट। तो कोई ट्रांजैक्शन की वजह से जो कोई कॉन्सिक्वेंस के जो कुछ हुआ, जैसे आपने ट्रांजैक्शन किए इतने सारे, परचेज, सेल्स, रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, है ना, सैलरी, ये सब पे किए, उसकी वजह से प्रॉफिट और प्रॉफिट भी मॉनेटरी टर्म होता है ना, मनी में मेजर करा जाता है, तो उसे इवेंट कहते हैं, उसे भी हम लिखते हैं। ऐसा नहीं हमने वो लिखे प्रॉफिट नहीं लिखेंगे हम अपने हिसाब किताब में, अरे प्रॉफिट हो उसको भी लिखो ना, तो उसे भी लिखा जाता है। तो हमने यहाँ पे देखिए बेटा, एक सैलरीड पर्सन है, एक एक बिजनेसमैन है, उसका वो बिजनेस है, तो हम लोग अकाउंटिंग हिसाब किताब तो हर कोई लिख सकता है बेटा, लेकिन स्पेशली बिजनेसमैन अपने बिजनेस का हिसाब किताब लिखते हैं ताकि वो कैसे परफॉर्म कर रहा है वो हमको पता रहे। हमें ये भी पता रहे कभी किसी को उधारी में बेचते तो उससे कितना लेना है, कभी उधारी में खरीदते, उधारी मतलब क्रेडिट में परचेज सेल हो रहा है, तो उधारी में मैंने खरीदा तो मुझे किसी को पैसा देना है, आ, तो का, कितना देना है, वो सारी चीजें हमको पता रहे, इसीलिए हम उस हिसाब किताब को लिखते हैं। तो स्पेशली बिजनेस हम भी जब पढ़ेंगे मेनली हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से फोकस करेंगे, ठीक है। लिख वो सैलरीड पर्सन भी करता है, उसका बहुत ज्यादा नहीं होता लिखने का, बिजनेस में बहुत होता है, ठीक है। अब मैं नॉन प्रॉफिट क्या होता है उसमें मैं दो मिनट में आता हूँ। अभी यही हम बिजनेस वाला जो पार्ट है उसको और अपने इमेजिनेशन को बढ़ाओ बेटा। अब ये बिग बाजार है, ठीक है। अब हम इमेजिन बिग बाजार, अब मैं क्या कह रहा हूं मेरी बात को ध्यान से सुनना बेटा, ठीक है। बिग बाजार पता है ना आपको, okay. Now imagine Big Bazaar. अब मेरे को एक बात बताइए बेटा, क्या ये जो ट्रांजैक्शन है, अब आपने सोचे, ये सोचो, ये यहाँ पर ये सोचो इसको, थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर आते, छोटा मोटा बिजनेस रहे, आपने लिख दिए यहाँ पिछले स्लाइड में चार पांच आइटम लिखा, सेल, परचेज, रेंट, है ना, और बता दिया प्रॉफिट है पच्चीस हजार रुपए। अब सोचो बिजनेसमैन के, इमेजिन करो आप बिग बाजार एक ऑर्गेनाइजेशन, जब आप उस मॉल में जाते हो, वो बिग बाजार की इसमें जाते हो, थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर्स के रहते होंगे पूरे साल में, भीड़ रहती है, जब मेगा सेल लगता है बोलते भीड़ रहती है। अब आप सोचो as a human being, as a human being क्या ये पॉसिबल होता है कि जो इतने सारे प्रोडक्ट्स वो बेचते उसको वो दिमाग में रखे कि कितने में बेचा, क्या ये चीज पॉसिबल है? दो चार पांच दस समझ में आता है, हजारों कस्टमर है उनके, हजारों बार सेल्स हो रहा है उनका पूरे साल में, क्या ये पॉसिबल है कोई बिजनेसमैन के लिए, किस बिग जो आपके बिग बाजार के ओनर के लिए क्या पॉसिबल है एज ह्यूमन बीइंग उस चीज को अपने दिमाग में रखे कि कितना सेल हुआ, कब बेचे, कितने में बेचे एंड ऑल that, कौन सा प्रोडक्ट बेचा। अरे भाई ये लाखों प्रोडक्ट्स होते हैं छोटे छोटे, तो कौन सा बेचे, कब बेचे, कितने में बेचे, क्या ये पॉसिबल है क्या? तो सबसे पहले ये पॉसिबल नहीं है बेटा। तो सबसे पहले वहां पे उनके थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर, ठीक है, मेरी बात अच्छे से समझना बेटा, थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर, इतने कस्टमर्स होते, किसको कितने में बेचे, क्या ये पॉसिबल है? अब आप देखो, अब बिग बाजार में जब जाते हो या कोई और शॉपिंग मॉल में जाते हो, फ्रूट प्रोडक्ट जहाँ होते तो आप देखो राइट हैंड साइड पे, यहाँ पे आपको मैं जूम करके बताता हूँ, ठीक है, ये देखो यहाँ पे कितने प्रोडक्ट्स आपके रखे हुए, ये प्रोडक्ट्स रखे हुए आपके, ठीक है, यहाँ पर आपका ये प्रोडक्ट्स रखा हुआ है ना, ये यहाँ पे इतने सारे प्रोडक्ट्स रखे हुए, ये प्रोडक्ट रखे, कितने प्रोडक्ट यहाँ पे रखे हुए। अब आप मेरे को बताओ, क्या हमको ये जो इतने प्रोडक्ट्स यहाँ पे रखे हुए हैं उन्होंने खरीद के लाए ताकि हम उसको बेच सके, तो बेचते वक्त हजारों कस्टमर है, अरे भाई प्रोडक्ट तो कितने रहते, हो सकता है लाख से ज्यादा प्रोडक्ट हो, छोटे छोटे कितने प्रोडक्ट्स होते। तो आप सोचो एज ए ह्यूमन बीइंग, क्या ये पॉसिबल है कि जो प्रोडक्ट्स हमारे यहाँ पे रखे हुए बेटा, उसको क्या ये आपके लिए पॉसिबल है जो प्रोडक्ट्स रखे वो बिजनेसमैन के लिए क्या पॉसिबल है, जो एक इंसान है कि अपने दिमाग में रखे कौन सा प्रोडक्ट है, कितने प्रोडक्ट है, क्या साइज है, कितने में मैंने खरीदा था, क्या पॉसिबल है इसके लिए याद करना? पॉसिबल नहीं है। अब आप जाओ, आप जा, आपने सपोज बिग बाजार में गए, आपने बोले कि यार वो प्रोडक्ट है, बोले सर एक मिनट मैं देख के बाद, वो बोलते हैं ना मैं देख के बाद, सिस्टम पे देखते तो देखते इतने आए थे इतने बिक गए, तो लिख रखता है उसको, उसको याद करना ह्यूमन बीइंग के लिए प्रैक्टिकल वो पॉसिबल हमारे लिए नहीं है। तो इतने सारे जो ये प्रोडक्ट्स हमारे यहाँ पे रखे हुए, इसे हम लोगों को याद रखना कि कितने प्रोडक्ट कितने में, तो ये सब पॉसिबल नहीं है। तो हमारे पास थाउजेंड्स ऑफ कस्टमर तो है ही बेटा, थाउजेंड ऑफ कस्टमर तो है ही। इज इट पॉसिबल, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, is it possible, okay, is it possible to remember, remember all those transactions? क्या ये पॉसिबल है कि सारे ट्रांजैक्शंस हमारे जो कस्टमर्स के साथ हो रहे या हम कुछ परचेज करके ला रहे, उसको चीजें सारे हमारे दिमाग में रहे? The answer is no, not possible to remember all those transactions as human being. इंसान है यार हम, हम कैसे याद रखेंगे उसको, वो पॉसिबल नहीं है। तो क्या करना पड़ेगा? It means, it means we have to record it. हमें वो याद रहने वाला नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा बेटा, उसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। लिखना जरूरी है क्योंकि याद नहीं रख सकते, और हमको अपना प्रॉफिट पता लगाना है, कितना प्रॉफिट और लॉस और बहुत सी दूसरी चीजें भी पता लगाना है बिजनेस की, वो बिना लिखे नहीं होगा। अब मेरे सामने ये क्वेश्चन आता है, सर व्हाट इज रिकॉर्ड? आपने बोले हाँ लिखना जरूरी है बेटा, व्हाट इज रिकॉर्ड? तो मैं कहता हूं, यहाँ पे मैं लिखता हूं ये क्या चीज है, व्हाट इज रिकॉर्ड। तो रिकॉर्ड का मतलब होता है, record means something in writing, कुछ राइटिंग में, समथिंग इन राइटिंग है ना। रिकॉर्ड का मतलब क्या होता है कि कुछ आपने लिखे हो, समथिंग इन क्या, writing, writing, something in writing, आपने कुछ लिखे हो। अब ये मेरे सामने क्वेश्चन होता है व्हाट इज समथिंग, है ना। ये आपने बोले भाई याद नहीं रहता हमको, तो हमने उसको लिखे, आपने बोले उसको रिकॉर्ड करो, रिकॉर्ड करो मतलब क्या, उसको राइट, ओरल याद नहीं कर, ओरल ही नहीं होता वो, उसको लिखना पड़ता है। अब समथिंग इन राइटिंग का मतलब क्या होता है, अब मैं नीचे यहाँ पे लिखता हूँ बेटा व्हाट टू रिकॉर्ड, क्या रिकॉर्ड करो। आप बोले समथिंग इन राइटिंग समझ क्या है, what is something in writing. Something in writing मतलब बेटा जो ट्रांजेक्शन्स होते हैं बिजनेस के, जो हमने अभी देखे परचेज सेल है ना, वो सारे जो चीजें होती है उसको आपने लिखे, रेंट इलेक्ट्रिक जो खर्चे भी लिखे सारे, यहाँ पे इतने प्रोडक्ट जो खरीद के लाया, इतना जो बेच रहा, ऑल दीज आर ट्रांजेक्शन, और जो प्रॉफिट हुआ दैट इज इवेंट, तो उसको ट्रांजेक्शन और जो इवेंट्स होती है बेटा वो ऑफ फाइनेंशियल, कैसी रहे, of financial, of financial nature to be recorded, to be record, of financial nature to be recorded. दिख रहा है आपको, एक सेकंड में नीचे लिख देता हूँ यहाँ पे, ऑफ टू बी रिकॉर्डेड, जो फाइनेंशियल नेचर की होती है बेटा उसको रिकॉर्ड करना है हमको। क्यों करना है हमको, तो क्यों ट्रांजेक्शन इवेंट फाइनेंशियल नेचर के होना चाहिए। व्हाट इज फाइनेंशियल नेचर, पैसे में जो मेजर करा जाता है ना, जो आप मनी में उसके कोई बोली लगाते उसको आप लिखते हो। मैं एक एग्जांपल देता हूँ, आगे भी हमको बहुत सी चीजें पढ़ना रहेगा। अगर मेरा कोई एम्प्लॉय बहुत अच्छा है, मेरे ऑफिस में मेरा एम्प्लॉय सही में बहुत अच्छा लड़का है, अच्छा है, ऑनेस्ट है, वो कभी उसने कुछ बेईमानी नहीं किया, अपना काम बराबर करता है, अच्छा बच्चा है, मगर मैं उसकी अच्छाई है तो मैं क्या लिखूं, बहुत ही अच्छा ऑफिस बॉय है मेरा, बड़ा अच्छे से काम करता है, ऑनेस्ट है, कभी कोई बेईमानी नहीं किया।
मैं क्या लिखूं उसको? अरे भाई वो हमारा इंटेंशन नहीं है, हमारा उद्देश्य है परफॉर्मेंस देखना, और दूसरी चीजें भी हम देखते हैं। एक उद्देश्य बता रहा हूँ, परफॉर्मेंस देखना कि इंफॉर्मेशन मिले। परफॉर्मेंस क्या कि प्रॉफिट हुआ क्या लॉस हुआ, इसलिए उसको लिखो ट्रांजैक्शन को। तो जो भाई फाइनेंशियल नेचर की चीजों को लिखो तो प्रॉफिट और लॉस पता लगा पाओगे। कोई मेरा एम्प्लॉय बड़ा अच्छा नेचर है यार, बड़ा अच्छा लगता है उससे बात करके, अच्छा स्वभाव का, बड़े अच्छे से बात करता है, वो लिखू बड़े अच्छे नेचर का, मेरे को क्या करना उससे मेरे प्रॉफिट को क्या लेना देना। तो जो फाइनेंशियल नेचर की चीज है उसी को हम अपने, उसको हम लिखते हैं अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में। तो ये हुआ कि हम as a human being possible नहीं तो हम ट्रांजेक्शन लिखते, रिकॉर्ड करते। रिकॉर्ड मतलब क्या, something in writing, something in मतलब जो फाइनेंशियल नेचर के ट्रांजेक्शन और इवेंट है उसको लिखते हैं। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी कहा, वाई टू रिकॉर्ड, क्यों रिकॉर्ड करते होंगे बेटा, आपको कहा मैंने, to get more information, to get more information about the performance. Performance के अलावा कुछ और चीज़ें भी देखते हैं, पोजीशन कैसी, किससे लेना है किससे देना है। अभी मैं आपको एग्जांपल के परफॉर्मेंस प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ। तो पर प्रॉफिट कैसा हमारे बिजनेस का, उसके लिए हम इसको रिकॉर्ड करते हैं ताकि हमको क्या मिले, इंफॉर्मेशन। तो मैंने कहा भाई कि एज ए ह्यूमन बीइंग हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता उसको याद रखना, तो हम उसको लिखते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, क्योंकि इतने सारे हम प्रोडक्ट खरीदते हैं, इतने सारे कस्टमर्स होते हैं, इतनी बार बेच, इतनी बार बेच, तो लिखना ज़रूरी होता है। रिकॉर्ड मतलब क्या, समथिंग इन राइटिंग। राइटिंग में क्या हर चीज़ लिखते नहीं, जो फाइनेंशियल नेचर की है, जो मनी में जिसको पैसों में तोला जा रहा है, जो ट्रांजेक्शन और इवेंट है उसको हम लोग लिखते हैं बेटा यहाँ पे। और उसके बाद व्हाट टू रिकॉर्ड, क्या लिखा जाता है, सॉरी वो क्या फाइनेंशियल नेचर क्यों लिखते हैं, ताकि हमको इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा उस बिजनेस के बारे में पता चले कि वो कैसे परफॉर्म कर रहा है। अभी मैंने ये नहीं कहा आपसे दो चीज, हाउ टू रिकॉर्ड कैसे लिखते हैं, वेयर टू रिकॉर्ड कहाँ लिखते हैं, उसका वक्त आएगा, अभी तो इंट्रोडक्टरी पार्ट है एकदम बेसिक है, तो मैं बताऊंगा कि हाउ, इसका एक सिस्टम होता है आपका, ठीक है, एक हाउ टू रिकॉर्ड उसका एक सिस्टम होता है, ऐसा नहीं कि आपने एक रजिस्टर लिए या आप देखोगे अभी नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे हाउ टू रिकॉर्ड, उसका एक तरीका होता है कैसे। और दूसरी चीज आपका वेयर टू रिकॉर्ड, उसको कहाँ लिखा जाता है सर, वेयर टू रिकॉर्ड उसको कहाँ लिखा जाता है, तो कैसे लिखा जाता है और कहाँ लिखा जाता है उस पर भी अपन बात करें। तो बहुत से कारण है, पहले तो रिकॉर्ड करो, वो रिकॉर्ड राइटिंग में होना और फाइनेंशियल नेचर की चीज होना, ताकि हमको इंफॉर्मेशन प्रॉपर परफॉर्मेंस की पता चले। लेकिन उसको कहाँ लिखना है और कैसे लिखना है वो हम पढ़ेंगे आगे, ओके। तो इसीलिए हमको अकाउंटिंग करना जरूरी होता है, नीड ऑफ अकाउंटिंग। उसको हिसाब किताब को, अभी अकाउंटिंग वर्ड भी यूज नहीं करता मैं, धीरे धीरे आपको लेके आऊंगा। हिसाब किताब को लिखना हमारा यहाँ पे जरूरी होता है। अब आप सोचो और बड़ा सोचो, अब आप इमेजिन करो बेटा From Reliance point of view, ठीक है। अब जो आप अभी यहाँ पे देख रहे हो ना, ये जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे, आपको मैं जूम करता हूँ, ये फाइनेंशियल हाईलाइट्स दी हुई है रिलायंस कंपनी। स्टैंड अलोन मतलब दूसरी कंपनी नहीं है, रिलायंस एक इंडिविजुअल अपनी रिलायंस इंडस्ट्री की रिलायंस कंपनी का परफॉर्मेंस देखो आप, ये वो देखो पहली चीज आप यहाँ पे दिया था, ये रुपीज इन करोड़ है, जो फिगर दी किसमें, करोड़ों में है, वो करोड़ में है, ठीक है। तो अगर दो लिखा तो will call it two crore. तो अब मेरे को बताओ, मैं परफॉर्मेंस बताता हूँ उसका। यहाँ पे जो उसका सेल्स हुआ है बेटा रिलायंस कंपनी का, जरा जरा अच्छे से देखना, ठीक है। रिलायंस कंपनी का जो मेरा यहाँ पे सेल हुआ है, ओके, अब ध्यान से सुनो, 2019-20 एफ वाई मतलब फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में उसका सेल ये था three lakh sixty five thousand two hundred and two crore. समझा क्या बोला मैंने? Three lakh sixty five thousand two hundred two crore का सेल्स हुआ था। ये उन्हीं की वेबसाइट से, रिलायंस की वेबसाइट से मैं आपको बता रहा हूँ, ये उनका ये सेल हुआ था। अब मेरे को बताओ, जिस जिस कंपनी का लाखों थ्री मतलब three lakh sixty five two hundred two crore का सेल है, वो तीन लाख पैंसठ हजार दो सौ दो नहीं है, वो तीन लाख पैंसठ हजार दो सौ दो करोड़ है, रुपीज दो करोड़ है, उतने का उनका सेल्स हुआ था। अब बताओ मुकेश अंबानी को ये इतना जो सेल्स हुआ वो दिमाग में रख सकता है कि भाई इतने का सेल हुआ, बोलेगा कैसी बात करते हो, मेरे को नहीं याद रह सकता, वो पॉसिबल ही नहीं है। तो उसको लिखना जरूरी है। कौन सी चीजें रिलायंस कंपनी लिखती होंगी, वो जो फाइनेंशियल समथिंग इन राइटिंग क्या लिखती होंगी, जो फाइनेंशियल नेचर के है ट्रांजेक्शन और इवेंट। अच्छा क्यों लिखते होंगे? ताकि वो ये फिगर्स पता लगा सके, भाई बहुत से नीचे खर्चे भी लिखे है, प्रॉफिट भी लिखा है, वो ये पता लगा सके कि कितने का सेल्स हुआ, कितने के खर्चे हुए, कितना प्रॉफिट हुआ, इन्हें पता लगाने, टू गेट द इंफॉर्मेशन, ये इंफॉर्मेशन निकालने के लिए हम करते हैं बेटा। अब कैसे लिखते और कहां लिखते हैं वो एक डिफरेंट इशू है, इस पर हम बाद में बात करने वाले हैं। तो ये लिखना हमारे लिए इसीलिए जरूरी है। इमेजिन प्रैक्टिकल लाइफ से आप कनेक्ट करो सारी चीजों को। अच्छा रिलायंस कंपनी को इतना सेल्स है, देखो इतना सेल्स है उन लोग का, एटीन नाइनटीन में और ज्यादा सेल्स था, फिर नाइनटीन में थोड़ा कम है, लेकिन आप देखो पहले कम कम था, तो फिर वो धीरे धीरे बढ़ता गया, ये बढ़ा ये बढ़ा ये बढ़ा, बढ़ता जा रहा था वो, फिर थोड़ा सा यहाँ कम हुआ। एनीवेज तो ये उनका सेल्स, तो क्या ये उनको, ये करोड़ में फिगर है, तो क्या उनको ये याद रहेगा क्या? ये पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए बेटा हमारे लिए ये सारी चीजों को लिखना जरूरी होता है अकाउंटिंग में। अदरवाइज हिसाब किताब, मैं सरल भाषा में अकाउंटिंग वर्ड भी नहीं बोलता, हिसाब किताब लिखना जरूरी है।
जब भी तो ये फिगर्स पे आएंगे, जब भी तो परफॉर्मेंस रहेगा। अब गवर्नमेंट भी हमको बोलती कि लिखो इसको, क्यों? क्योंकि हम अपने मुनाफे में, हम हमारे प्रॉफिट का कुछ हिस्सा गवर्नमेंट को देते ताकि हमारी कंट्री चल पाए। डिफेंस में खर्चा होता है, government road, government hospital, education, कितनी चीजें गवर्नमेंट खर्च करती है। तो वो कहाँ से खर्च करती है? वो ये टैक्सेस जो हमसे कलेक्ट करती है तो उससे खर्च करती है। तो इसमें जो प्रॉफिट और प्रॉफिट का कोई हिस्सा हम उसको देते, कुछ हिस्सा उसके कुछ अलग रूल्स है, और गवर्नमेंट उसको, तो गवर्नमेंट भी कहती है बराबर अकाउंटिंग करो, बराबर हिसाब किताब लिखो, तो ही तो आपका परफॉर्मेंस पता चलेगा, फिर हम आपसे टैक्स लेंगे और फिर हम, हम कुछ कंट्री के लिए खर्च किया जाता है। ओके, तो हमने ये चीज बात की बेटा। तो इसीलिए मैं हमेशा ना रियल लाइफ से आप कनेक्ट करो, सब्जेक्ट बहुत आसान है। और कौन अकाउंट, तो आप मेरे को बताओ, अभी हम सैलरीड और बिजनेसमैन पे ही रहते हैं, आप मेरे को बताओ बेटा, सैलरीड और बिजनेसमैन में आपको किसकी अकाउंटिंग कर, कर दोनों सकते हैं, चीज दिमाग में हर इंसान करता है, आप भी कर सकते हो अपनी अकाउंटिंग, हर कोई कर सकता है, उसका एक तरीका होता है, वो आगे हम सीखने वाले। मगर मेनली अकाउंटिंग कौन करता होगा? बिजनेस की। बिजनेस की अकाउंटिंग मेन करते होंगे to find out the performance. उसका मेन मोटिव होता है कि परफॉर्मेंस में पता लगा। इंडिविजुअल इंसान जो बिजनेस नहीं कर रहा, जो सैलरी है, उसको ज्यादा फिक्र नहीं रहती, अरे भाई सैलरी आई इतनी आई, पता है इतना खर्च होगा, उसमें क्या लिखना, चाहे तो वो भी कर सकता है, परफॉर्म उसका प्रॉफिट नहीं होगा, मगर इनकम कितनी सैलरी आई, कितना खर्च हुआ, कितना बचा, कहाँ इन्वेस्टमेंट कर रखा हूँ, ग्रॉसरी में कितना खर्चा हो गया, आ, आपका, फिर बच्चों के कपड़ों पे कितना खर्च हो गया, फिर एजुकेशन पे कितना खर्च हो गया, घर बनाए तो कितने में घर बना, वो सारी चीजें भी वो लिख सकता है। लेकिन मेनली जो रहता है फोकस किसका रहता है हिसाब किताब पे, मेनली जो अकाउंटिंग करता है बिजनेसमैन का रहता है। बिजनेसमैन का भी, वो भी बिजनेस का करता है हिसाब किताब। ओके, अब और कोई अपना इस तरीके से हिसाब किताब में ध्यान रखता हूँ, हाँ, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे एक चैप्टर भी, क्या होता है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन? ये वो ऑर्गेनाइजेशन है कि जिनका प्रॉफिट मोटिव नहीं है। अब आप देखो बिजनेसमैन अभी बोल रहा है कि बिजनेसमैन को परफॉर्मेंस देखना है, परफॉर्मेंस देखना है, अपना प्रॉफिट देखना है, प्रॉफिट देखना है, प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ कितना हुआ पता लगाना है, तो वो अकाउंट उस हिसाब किताब लिखता है। और बहुत ज्यादा रहता है, जैसे बिग बाजार का एग्जांपल दिया, रिलायंस की हमने फाइनेंशियल रिपोर्ट देखी, अभी हाईलाइट देखी हुई कितनी थी उनकी। लेकिन एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका मोटिव प्रॉफिट कमाना ही नहीं है, जैसे मैं आपको बताता हूं, आपने सुनेंगे रतन टाटा जो है बहुत ही रिस्पेक्टफुल इंसान है। रतन टाटा एक ट्रस्ट है बेटा, ये बहुत डोनेशन करते हैं। अब एक रतन टाटा ट्रस्ट है, उस ट्रस्ट का जो काम है बहुत से एरिया में काम करते हैं, काम करते हैं मतलब सोशल वर्क बहुत करते। वो चा वो पैसा देते हैं कि एजुकेशन पे खर्च करो, वो देते हैं कि भाई रूरल डेवलपमेंट हो उस पर खर्च करते। मैं आपको बताता हूँ सारी चीज़ें, उनकी रिपोर्ट बताता हूँ मैं आपको। डेवलपमेंट पे खर्च हो, वो हेल्थ केयर पे के लिए भी बहुत पैसा देते हैं, लोगों के हेल्थ केयर के लिए भी बहुत पैसा देते हैं। कोई इनोवेशन होते स्टार्टअप छोटे छोटे बिजनेस उसमें पैसा देते, इनोवेशन के लिए देते हो।
कोई इनोवेट करता है उसको बोलते लो ये लो पैसा लो और अपने आप को बढ़ाओ आगे। तो ये एक हुआ हमारा यहाँ पे कि यहाँ पर हमने कहा कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, तो इसको इनको क्यों हिसाब किताब लिखते होंगे, मैं सोच रहा हूँ ऐसा कि ये क्यों हिसाब किताब लिखते होंगे बेटा, इनको क्या जरूरत है, इनको तो प्रॉफिट कमाने का मोटिव ही नहीं है इनका। ये तो एजुकेशन के लोगों के लिए दान देते हैं, उसके बाद रूरल डेवलपमेंट के लिए दे देते हैं, हेल्थ केयर के लिए, तो ये तो दे देते हैं बेटा, है ना। तो क्यों देते होंगे, डोनेशन देते ही कि उन लोगों की भी ग्रोथ हो लोगों की। अब ये जो ट्रस्ट है बेटा, इसका प्रॉफिट कमाना मोटिव नहीं है, तो क्या ये हिसाब किताब लिखता हूँ क्या? हाँ बिल्कुल लिखते होंगे, क्योंकि इन्हें भी तो बताना है। कुछ ट्रस्ट ऐसे होते, कुछ क्या ज्यादातर ट्रस्ट ऐसे होते बेटा जो लोगों से पैसा डोनेशन लेते, तो जब हमने किसी से डोनेशन लिए बेटा तो वो, वो उसको रहेगा कि नहीं भाई हिसाब किताब लिखते हो कि नहीं, ऐसा तो नहीं आपने डोनेशन ले ली और आप उसको यूटिलाइज नहीं कर रहे हो और अपने पर्सनल पर्पस के लिए लोग उसको मिसयूज कर लिए जिनका ट्रस्ट है, नहीं, तो वो उसको प्रॉपर यूटिलाइज हो, प्रॉपर कहाँ पैसा कहाँ से डोनेशन से कितना आया, कहाँ कहाँ खर्च करे, प्रॉपर हिसाब किताब लिखो। अब मेरे को बताओ, इतने रिस्पेक्टफुल इंसान है ये रतन टाटा, इतने रिस्पेक्टफुल इंसान है, सही में बहुत सोशल वर्क करते हैं ये, वेरी डिसेंट गाय, बहुत ही कम वो है उनका, बहुत सोबर इंसान है और बहुत अच्छा काम करते हो वो, डोनेशन से सब भी बहुत होते हैं, उन्हीं की ट्रस्ट है रतन टाटा ट्रस्ट। तो जब ये इतना खर्च करते थे तो मुझे बताओ वो हिसाब किताब लिखेंगे नहीं लिखेंगे? गवर्नमेंट को बताते देखो ऐसा परफॉर्मेंस और एजुकेशन में इतना खर्च किया हमने, इतना खर्च किया, लाखों मिलियंस में रहते, मैं बताता हूँ अभी उनके फिगर्स, इतना रहता है बेटा वो लोग, तो कैसे उनके लिए याद रहेगा? उनको भी तो देखना है कि हमने उनका परफॉर्मेंस प्रॉफिट नहीं है, लेकिन देयर परफॉर्मेंस के हमने हेल्थ केयर सिस्टम पे कितना खर्च करे, एजुकेशन पे कितना खर्च करे, वो उनको देखना है। तो क्या उनके लिए ये पॉसिबल है कि बेटा उस चीज को वो याद रखे, याद रहे कि हाँ हाँ दिमाग में रहेगा, हाँ नहीं, उसे भी लिखना जरूरी है। मतलब कोई एक सैलरीड पर्सन भी लिखता है, चाहे तो लिख सकता है, एक बिजनेसमैन तो स्पेशली लिखता है अपने बिजनेस का प्रॉफिट कैसा हुआ, लेकिन एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी लिखता है कि डोनेशन कितना आया, कैसे आया, कितना, कितना, किससे कितना आया है बेटा, उसकी डिटेल, किस जगह पे हमने उस डोनेशन को खर्च किए, एजुकेशन पे करे, रूरल डेवलपमेंट पे करे, हेल्थ केयर पे करे, कितना हमने उसको खर्च करे, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो वो भी हिसाब किताब लिखते हैं, इवन दो उनका मोटिव प्रॉफिट कमाना नहीं है। तो मैं आपको, आपको ये चीज समझ में आ रही हूँ कि ये हिसाब किताब लिखना कितना जरूरी है। जब लिखोगे जब भी पता रहेगा कि एज ए ह्यूमन बीइंग हम उसको याद नहीं कर सकते, बिग बाजार वाला याद नहीं कर सकता, रिलायंस याद नहीं रख सकता, एक छोटा बिजनेसमैन भी नहीं रख सकता इतना याद। तो उसको लिखना जरूरी, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी लिखती है कि वो बता सके कि डोनेशन कितना आया, कहाँ कहाँ एरिया में खर्च करे। अब हम एक एनुअल रिपोर्ट में आपको बताता हूँ।
ओके, ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो बेटा, ये एक एनुअल रिपोर्ट है आपकी। किसकी एनुअल रिपोर्ट है? रतन टाटा ट्रस्ट की। अब देखो जो उन्होंने खर्च किया, आपके सामने ये फिगर थे जो उन्होंने खर्च किए बेटा, जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहा है, तो ये ग्रीन कलर में उन्होंने जो टोटल अमाउंट जो इस साल खर्च किए वो आपका हेल्थ केयर सिस्टम पे 63% हेल्थ केयर सिस्टम पे वो खर्च करते। कितना अच्छा काम है, तो इतना खर्च वो करते। अब आपको यहाँ पे उन्होंने फिर जैसे बहुत सी जगह खर्च करे, मैं आपको जूम करके बताता हूँ। एडुकेशन के लिए उन्होंने 6% खर्च करे, रूरल अपलिफ्टमेंट के लिए 9% खर्च हुआ बेटा, ठीक है। अर्बन पावर्टी एलिवेशन, पावर्टी हटाओ, उसके लिए उन्होंने 4% खर्च करे। तो इस तरीके से उन वो खर्च कर रहे। तो उन्हें कैसे पता इतने परसेंटेज खर्च करे, क्योंकि उन्होंने इसको लिख रखे हैं, लिख रखे हैं, जब भी तो उनको पता चला कि टोटल इतना खर्च करे, उसमें से हेल्थ केयर पे उन्हें ये टोटल में से इस हेल्थ केयर पे उनने इतना खर्च करे, फिर आपका वाटर के ऊपर, एनर्जी के ऊपर, रूरल अपलिफ्टमेंट पे खर्च करे, एडुकेशन पे करे, पावर्टी के लिए करे, आर्ट क्राफ्ट एंड कल्चर को प्रमोट करने के लिए कुछ खर्च करे, इंस्टीट्यूशंस को दिए, इनोवेशन किसी ने उसको दिए, तो इन्होंने इतना खर्च किए बेटा। तो वो ये कैसे पता आपको पता है फिगर्स किसमें रुपीस में मिलियन से मिलियन समझते, एक मिलियन में 10 लाख होते हैं, तो वो आपको जो 441 मिलियंस मतलब एक मिलियन 10 लाख का, तो उसको उस फिगर को 10 लाख से मल्टीप्लाई कर दो, उतने रुपए है वो, कितनी बड़ी अमाउंट। तो कैसे उनको पता ये फिगर्स? आप सोचो ये कैसे उस ऑर्गेनाइजेशन को जो रतन टाटा ट्रस्ट है इन्हें कैसे पता चलेगा बेटा कि इतना खर्च हुआ, इतना हमने खर्च किया, कैसे पता चलेगा? जब आप उस चीज को लिखोगे। तो as a human being possible हमारे लिए नहीं है इन चीजों को याद रखना बेटा, हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता है, तो इसे लिखना बहुत जरूरी होता है। तो इसीलिए अकाउंटिंग करना, इसीलिए अकाउंटिंग करना जरूरी होता है कि हिसाब किताब को लिखो ताकि अब परफॉर्मेंस किससे लेना है, किसको देना है, सारी चीजें हमको जानकारी पता रहे। तो आज हमने सिर्फ अभी कितना डिस्कस करें, कुछ भी नहीं, सिर्फ इंट्रोडक्शन थोड़ा सा कहा। What do you mean by accounting मैंने आपसे कहा नहीं। नेक्स्ट सेशन आज हम लोग इसको यहीं पे खत्म करेंगे। जो नेक्स्ट सेशन है का what do you mean by accounting, उस पे मेरे को अकाउंटिंग का मीनिंग समझाने पूरा एक सेशन लगेगा, वो नेक्स्ट सेशन रहेगा। हम सिर्फ डिस्कस करेंगे what do you mean by accounting, उसको समझने एक सेशन लगेगा। तो डीप में जा जाके उस चीज़ को कंसेप्ट पे फोकस करेंगे तो आपके अंडरस्टैंडिंग लेवल और बढ़ेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा बेटा यहाँ से इंट्रोडक्शन पार्ट जो मैंने लिखा, या आपने भी लिखना इसको, आपने ऐसा ऐसे अपने notes में से नॉर्मल लिखना, बिग बाजार वहाँ पे सो मच ऑफ गुड्स, ऐसे इमेज तो नहीं आप बना पाओगे रफली। तो आप बोलेंगे सर क्यों? क्योंकि ये चीज़ जब आप रिवाइज करोगे, जब आप रिवाइज करोगे बेटा आपको समझेगा अच्छा सर ने ऐसा बताए थे ना। छः महीने बाद भी अपना आप नोटबुक देखो तो आपको समझ में आना चाहिए, दिमाग में साइकिल चलना चाहिए कि क्लास में इस तरीके से बोला गया था, सर ने ये बताए थे, सर ने ये चीज़ हुई थी, तो आप बड़े अच्छे से कनेक्ट और रिवीजन भी बहुत स्पीड में होता है। तो ये जो दो स्लाइड है, एक ये स्लाइड और एक ये स्लाइड, इसको लिखना। और बहुत एक और चीज़ मैं कह रहा हूँ, बहुत ऐसा नहीं कि सजा के डेकोरेट करके लिखना, नहीं, सिंपल नॉर्मल लैंग्वेज, नॉर्मल अपनी राइटिंग रही तो भी चलता, बस आपको समझे ऐसी राइटिंग रहे बेटा। जब आप रिवाइज करो तो आपको समझे अपनी राइटिंग, ऐसा भी नहीं कि अपने को नहीं समझ रहा, उसको लिखो, सजावट पे ज़्यादा ध्यान मत देना, कंसेप्ट पे ध्यान। सजावट मतलब सजा रहे उसको डेकोरेट कर, don't do all this thing, जैसा बस नॉर्मल लिखो, अंडरस्टैंडिंग इज मोर इंपॉर्टेंट। तो आज का सेशन हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है। आपको कोई होमवर्क नहीं, अभी दो तीन सेशन कोई होमवर्क नहीं, जब मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पे आऊँगा उसके बाद हम होमवर्क मिलेगा। तो टेक केयर, बाय बाय। और कमेंट करना नहीं भूलना, लाइक करोगे वीडियो को, कमेंट करना नहीं भूलेगा, और कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा प्लीज़ कमेंट, कमेंट करो कमेंट बॉक्स में। Take care, bye bye.